आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को FastAPI स्टार्टिंग से लेके एंड तक सिखाने वाला हूं। हम सबसे पहले FastAPI के बेसिक्स को देखेंगे और उसके बाद हम लोग एक बिगिनर फ्रेंडली प्रोजेक्ट बनाएंगे। बहुत कमाल का ये वीडियो होने वाला है FastAPI सीखने के लिए। तो चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में एंड लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि FastAPI को सीखने के लिए आप लोगों को जिस भी चीज़ की ज़रूरत है वो सिर्फ Python है। अगर आपको Python आता है तो आप FastAPI में कोडिंग कर सकते हैं। थोड़ा बहुत Web Development की बेसिक्स आपको आने चाहिए। अगर आपको फ्लास्क आता है तो आप लोगों की ज़िंदगी बहुत ज़्यादा आसान आने वाली है। लेकिन अगर आप लोगों को फ्लास्क नहीं भी आता है ना तो आप चिंता किसी चीज़ की मत करना, क्योंकि यहाँ पर मैं ये एज्यूम करके चलूँगा आपको कुछ भी नहीं आता है। अब मैं आप लोगों को कुछ बताता हूँ। जो हमारा FastAPI है वो आधारित है पाइडेंटिक्स पर, Python टाइप्स पर। अब इस बात का क्या मतलब हुआ, Python में टाइप्स का सपोर्ट इंट्रोड्यूस किया गया है, लेकिन Python में जब टाइप्स का सपोर्ट इंट्रोड्यूस किया गया था उससे पहले टाइपिंग नाम का एक मॉड्यूल यूज़ किया जाता था जिसकी सहायता से Python में टाइप्स को सपोर्ट किया जाता था। अब मैं आप लोगों को यहाँ पर FastAPI की डॉक्यूमेंटेशन में लेकर इसलिए आया हूँ क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को सब कुछ मिलेगा। हाँ, मुझे मालूम है इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, एक बिगिनर अगर यहाँ पर आता है तो उसको बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन हो सकता है, बट मैं यहाँ पर आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप चीज़ें समझाने के लिए आया हूँ। हम लोग इस वीडियो में MongoDB का भी इस्तेमाल करने वाले हैं। तो अगर आप लोगों ने MongoDB Atlas पर साइन अप नहीं किया है तो आप MongoDB Atlas पर साइन अप ज़रूर कर दें। आप लोग को सिंपली डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर जाना है और जैसे ही आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर जाएंगे आप लोग इस पेज पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे। आप लोग यहाँ ट्राई फ्री पर क्लिक करके साइन अप कर सकते हैं अपने अकाउंट में, और जैसे ही आप लोग साइन अप कर देंगे वैसे ही आप लोगों को इस तरह की एक स्क्रीन देखने को मिलेगी। मैं ऑलरेडी यूज़ करता हूँ MongoDB Atlas, जिसकी वजह से मुझे ये देखने को मिल रहा है, और मैं वेट कर रहा हूँ अपने अकाउंट में लॉगिन होने का, और आप देख सकते हो कि मैं अपने अकाउंट में लॉगिन हो चुका हूँ। इसके बाद आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर एक क्लस्टर बनाना है, जैसे कि मैंने यहाँ पर मोंगो यूट्यूब के नाम से बनाया हुआ है। अगर आपने नहीं बनाया क्लस्टर तो आप क्रिएट पर क्लिक करके एक क्लस्टर बना सकते हैं, और आप यहाँ पर अपनी लोकेशन यहाँ चुन लें, जैसे कि मैं चुन लूँगा इंडिया में कोई भी लोकेशन, एशिया में मुंबई मुझे मिल गया, मैंने मुंबई चुना। क्लस्टर टीयर में आप लोग फ्री टीयर के अंदर रहते हुए अपना क्लस्टर बना सकते हैं अगर आप सिर्फ ट्राई आउट कर रहे हैं तो। और ये करते करने के बाद आप लोग जो है फ्री में क्लस्टर बना सकते हैं, और ये चीज़ मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में भी बताई हुई है। बट अगर आप लोग फ्री टीयर में क्लस्टर बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर आप लोगों ने सिंपली करना क्या है कि शेयर्ड पर क्लिक करके और फ्री में आप लोग एक क्लस्टर बना सकते हैं। आप देखो यहाँ पर फ्री लिख कर आ गया, फ्री फॉरएवर। और इस क्लस्टर को बनाने के बाद आप लोगों को कुछ इस तरह का क्लस्टर देखने को मिलेगा। मैं कैंसिल इसलिए कर रहा हूँ कि मैंने ऑलरेडी बनाया था और मैंने अपने पिछले वीडियो में दिखाया भी था, वो वीडियो भी आप लोग देख सकते हैं। और उस वीडियो का टाइटल था learn MongoDB in one video. तो आप लोगों ने अगर learn MongoDB in one video नहीं देखा है तो आप लोग देख सकते हैं, ठीक है।
और यहाँ पर उसके बाद आप लोग को ये क्लस्टर जैसे ही मिल जाता है, आप यहाँ पर आएंगे डेटाबेस एक्सेस में एक यूज़र बनाएंगे और यूज़र बनाने के बाद आप यूज़र नेम और पासवर्ड सेट करेंगे। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो कि एक यूज़र बनाया जा सकता है और उसका पासवर्ड सेट किया जा सकता है। और उसका पासवर्ड सेट करने के बाद आपने सिंपली क्या करना है कि यूज़र नेम पासवर्ड को अपने पास सेव कर लेना है और उसके बाद आप लोग अपना यू आर आई जनरेट कर सकते हो। मैं यहाँ पर बैक करूँगा और बैक करने के बाद यहाँ कनेक्ट पर क्लिक करूँगा और इसके बाद मैं अपना जो यू आर आई है उसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। मैं कॉम्पस से कनेक्ट करना चाहता हूँ। तो आप लोगों ने करना क्या है, स्ट्रिंग को कॉपी करना है। स्ट्रिंग को कॉपी करने के बाद आप लोग यहाँ पर अपना पासवर्ड डाल दें। यहाँ पर ये पासवर्ड लिखा हुआ है आपकी सिक्योरिटी के लिए, लेकिन आपको यहाँ पर अपना एक्चुअल पासवर्ड डाल देना है। और एक बार आपने यहाँ पर अपना एक्चुअल पासवर्ड डाल दिया तो उसके बाद आप लोगों को इसको पेस्ट करना है अपने MongoDB कॉम्पस के यूआरआई में। ये स्टेप्स मैंने बहुत ही एक एक करके बताई हुई है अपने MongoDB in one video में, तो वो, वो आप देख सकते हैं। बट बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड है। MongoDB कॉम्पस को इंस्टॉल करके आप यहाँ पर एडिट कनेक्शन स्ट्रिंग पर क्लिक करेंगे। मैं नहीं करूँगा, नहीं तो मेरा पासवर्ड जो है सबको दिख जाएगा। इसके बाद कनेक्ट पर क्लिक करना है और इसके बाद आप इस क्लस्टर से कनेक्ट हो जाएंगे। तो ये कनेक्टिंग टू मोंगो यूट्यूब दिखा रहा है मुझे और मैं अपने MongoDB का ये जो मेरा क्लस्टर है इससे कनेक्ट होने वाला हूँ। और जैसे कि आप देख सकते हो मैं आ चुका हूँ अपने इस मोंगो यूट्यूब इंस्टेंस में। मैं इसको यूज़ करने वाला हूँ, इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप लोग सब लोग ये स्टेप सबसे पहले कर लें। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि नेटवर्क एक्सेस में जाकर आप आईपी एड्रेसेस को शॉर्टलिस्ट वाइट लिस्ट कर सकते हो। और वाइट लिस्ट करने से क्या होगा कि आप लोगों का आईपी एड्रेस से ही आप लोग इसको कनेक्ट कर पाओगे अपने MongoDB इंस्टेंस को, ठीक है। तो ये करने के बाद आप लोग अगर डेटाबेस में आओगे तो इस डेटाबेस से आप लोग अब कनेक्ट कर सकते हो थ्रू your URI. मैं यहाँ पर कनेक्ट हो चुका हूँ और इसमें डेटाबेसेस बनाए जा सकते हैं और डेटाबेसेस व्यू किए जा सकते हैं, सारे काम मैं कर सकता हूँ। तो ये स्टेप मैंने यहाँ पर अभी कर ली है। अब मैं आता हूँ वापस से FastAPI में और FastAPI के लिए जल्दी से एक पाईचार्म प्रोजेक्ट बनाता हूँ। तो मैं यहाँ पर पाईचार्म आईडी का यूज़ कर रहा हूँ, आप लोग अपने पसंद की आईडी को यूज़ करते हुए। और मैं अपना जो पुराना प्रोजेक्ट है उसको लोड नहीं करना चाहता क्योंकि मैं चाहता हूँ एक नया प्रोजेक्ट मैं बनाऊँ। तो मैं फाइल पे जाके क्लोज प्रोजेक्ट कर दूंगा और ये करने के बाद मैं एक नया प्रोजेक्ट बनाने वाला हूँ। न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करने के बाद मैं यहाँ पर लिखूँगा FastAPI Tutorial. अब यहाँ पर आप लोग देखोगे Python 3.11 मैं यूज़ कर रहा हूँ and this is very important. Python का कोई भी पुराना वर्जन आप लोग यूज़ मत करना, क्योंकि अगर आप लोग Python का पुराना वर्जन यूज़ करोगे तो शायद आप लोगों को वो टाइप सपोर्ट्स नहीं मिले, इनकन्सिस्टेंसी आएगी जो मैं कर रहा हूँ, जो आप कर रहे हो उसमें मैं चाहता नहीं हूँ ऐसा हो। इसीलिए जो वर्जन मैं यूज़ कर रहा हूँ वही वर्जन प्लीज़ आप लोग यूज़ करें, उससे जो है हम लोग सेम पेज पर रहेंगे। अब आप देखो FastAPI Tutorial नाम से मैंने प्रोजेक्ट बनाया है, वर्चुअल एनवायरनमेंट मैंने बनाया है। अब ये वर्चुअल एनवायरनमेंट क्या होता है, अगर आप लोग Python में नए हैं या आपको नहीं पता for any reason, virtual environment एक सेपरेट एनवायरनमेंट होता है जिसकी सहायता से आप लोग अ, अलग से एक अपना एनवायरनमेंट बना सकते हैं। ग्लोबल साइट पैकेजेस में कोई भी पैकेज ना इंस्टॉल करें, आप वर्चुअल एनवायरनमेंट में कर सकते हैं। और ये जो है पैकेजेस और इन पैकेजेस के वर्जन्स इस वर्चुअल एनवायरनमेंट तक ही सीमित रहेंगे। जल्दी से क्रिएट पर क्लिक करता हूँ बिना टाइम को वेस्ट करते हुए, और आप यहाँ पर देखिए main dot P Y file बन चुकी है। मैं इस main dot P Y file को एडिट करूँगा और यहाँ पर मैं क्या करूँगा कि FastAPI से जल्दी से स्टार्ट करने के लिए क्विक स्टार्ट पे जाऊँगा FastAPI की। तो यहाँ पर मैं बस ढूंढ रहा हूँ FastAPI का क्विक स्टार्ट कोड, तो मैं जल्दी से यहाँ पर फर्स्ट स्टेप्स पर जाऊँगा और इसको कॉपी करूँगा, ठीक है। बहुत ही सिंपल सी चीज़, बट उससे भी पहले मुझे दो पैकेजेस इंस्टॉल करने हैं। तो मैं दो तरीके से पैकेजेस इंस्टॉल कर सकता हूँ। एक तो टर्मिनल में जाकर, अगर आप टर्मिनल में जाकर पैकेजेस इंस्टॉल करते हैं पिप इंस्टॉल करके वैसे कर सकते हैं, और आप चाहें तो यहाँ पर पाईचार्म का बिल्ट इन इंटरफेस भी यूज़ कर सकते हैं सेटिंग्स पे जाकर। बट मैं एक काम करता हूँ, जल्दी से यहाँ पर टर्मिनल खोलता हूँ, टर्मिनल, और मैं यहाँ पर लिखूँगा पिप इंस्टॉल FastAPI, और FastAPI के बाद मुझे यहाँ पर क्या लिखना होगा ब्रैकेट में, हम्म, मैं इंस्टॉलेशन पे जाता हूँ। इंस्टॉलेशन, इंस्टॉलेशन का इन्होंने कुछ गाइड दिया नहीं है, but let me tell you आपको दो चीज़ें इंस्टॉल करनी है। एक तो आपने इंस्टॉल करनी है FastAPI इटसेल्फ, और एक और चीज़ जो आपने इंस्टॉल करनी है वो है यूवीकॉन। यूवीकॉन से हम ऐप को रन करते हैं। तो मैं जल्दी से यहाँ पर इंस्टॉलेशन देखना चाहता हूँ। मैं फीचर्स में आऊँ या फिर FastAPI के होम पेज पर आऊँ और यहाँ पर जल्दी से इंस्टॉलेशन, ओके ये रहा इंस्टॉलेशन। तो दो चीज़ें आप लोगों को लिखनी है, एक तो लिखना है आपको पिप इंस्टॉल FastAPI और उसके बाद आपको लिखना है पिप इंस्टॉल यूवीकॉन, ठीक है। तो मैं जल्दी से ही दोनों लिख देता हूँ, पिप इंस्टॉल FastAPI और इसके बाद लिखना है पिप इंस्टॉल यूवीकॉन। तो वो भी मैं कॉपी करके लाता हूँ इन द मीन टाइम. और यहाँ पर आप देख सकते हो यूवीकॉन स्टैंडर्ड, तो मुझे पिप इंस्टॉल यूवीकॉन स्टैंडर्ड करना है, तो मैं इसको पेस्ट करूँगा और यूवीकॉन स्टैंडर्ड, और आप देख सकते हो कि यूवीकॉन भी इंस्टॉल हो चुका है मेरे वर्चुअल एनवायरनमेंट में। पाईचार्म में जब भी आप टर्मिनल खोलते हो तो आपको वर्चुअल एनवायरनमेंट एक्टिवेटेड मिलता है आपको। ये चीज़ बाकी एडिटर्स में नहीं होती है, मोस्टली एडिटर्स में नहीं होती है। तो आपको अगर आ, ये डाउट हो कि यार मैं इंस्टॉल कर रहा हूँ, मेरे वर्चुअल एनवायरनमेंट में इंस्टॉल नहीं हो रहा है, तो मैं जस्ट आपको बताना चाहता हूँ कि वर्चुअल एनवायरनमेंट ऑटोमेटिकली एक्टिवेट कर देता है पाईचार्म। इसके बाद हमने यूवीकॉन भी इंस्टॉल कर लिया और मेन डॉट पी वाई में इन्होंने कहा कि आप सिंपल सा ये कोड डाल दें, और ये कोड डालने के बाद आ, आप लोग को क्या मिलेगा, ये ऐप जो है आप चला सकते हो। चलाने के लिए कह रहे हैं टर्मिनल में आप लोग को ये वाला कमांड टाइप करना है। ये यूवीकॉन के द्वारा मेन ऐप को, मेन डॉट पी वाई के अंदर जो FastAPI ऐप है उसको चलाने के लिए कमांड है। अभी के लिए हम कॉपी पेस्ट करेंगे बिना समझे कि हम क्या कर रहे हैं। मैंने सिंपल कॉपी पेस्ट किया, ना कुछ समझाया है और ना ही मैं यहाँ पर अभी समझाना चाहता हूँ। मैं जस्ट आप लोगों को चला कर दिखाना चाहता हूँ कि भाई चीज़ें काम कर रही हैं। हेलो कोलन वर्ड एक एपीआई बन चुकी है हमारी।
और यहाँ पर आप देख सकते हो कि हेलो कोलन वर्ड यहाँ पर आ रहा है। क्या कोई दूसरा एंड पॉइंट है? क्या कोई दूसरा पॉइंट एंड पॉइंट है हमारे पास? मैं काम करता हूँ यार, जल्दी से ना इसको डेस्कटॉप टू में ले जाता हूँ, इससे मैं ये कर सकता हूँ और ये मुझे काफ़ी कन्वीनियंट लगता है। आप यहाँ पर देखें कि जो टर्मिनल है इसमें हमें सब कुछ देखने को मिल रहा है कि कौन सा यूज़र कहाँ से आया, किसने कहाँ पर क्लिक किया। और उसी के साथ साथ आप यहाँ पर देखें कि एक तो स्लैश एंड पॉइंट है और उसी के साथ साथ slash item slash item ID end point है। अब ये स्लैश आइटम आईडी क्या है? ये सिंपली आइटम आईडी देता है और क्यू कोलन क्यू देता है। अब ये क्यू क्या है? अब मैं यहाँ पर बस देखना चाहता हूँ क्यू क्या है। क्यू एक स्ट्रिंग या फिर नन हो सकता है। मैं आपको बताऊंगा कि ये सब क्या है और ये किस तरह से काम करता है। और मैं जस्ट आप लोगों को यहाँ पर मान लो टू थ्री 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 पे लेकर जाऊँ तो ये not found दिखा रहा है। तो स्लैश आइटम्स भी मुझे करना होगा, स्लैश आइटम्स स्लैश कोई भी रैंडम नंबर, ठीक है। और आप देखें कि आइटम आईडी क्या है, थ्री फोर टू थ्री फोर और क्यू है नल। क्यू नल क्यों है? क्योंकि क्यू की डिफ़ॉल्ट वैल्यू नल है। अगर यहीं पर मैंने इस फंक्शन को क्यू की एक वैल्यू दे दी होती तो यहाँ पर मुझे क्यू की वो वैल्यू देखने को मिल जाती, ठीक है। I hope कि ये चीज़ आपको समझ में आ गई कि किस तरह से आप लोग जो है क्यू को एक वैल्यू भी दे सकते हैं। Slash item slash item ID करने से आप लोगों का जो आइटम आईडी है वो एक वेरिएबल के तौर पे आ जाता है, आपको इस फंक्शन के अंदर मिल जाता है। मैं FastAPI के कोड को आपको जल्दी से समझाता हूँ और ये यूनियन क्या है ये भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो ये FastAPI का बेसिक कोड है। हमने सबसे पहले FastAPI को इंपोर्ट किया फ्रॉम FastAPI, फिर हमने एक ऐप बनाई जैसे हम फ्लास्क में बनाते हैं। एंड अगर आप लोग फ्लास्क यूज़ नहीं करते हैं दैट्स टोटली फाइन। यहाँ पर हम एक ऐप बनाते हैं जो कि हमारी बेसिक ऐप होती है FastAPI की। इसके बाद हमने क्या किया है, ऐप डॉट गेट लिखा और यहाँ पर एंड पॉइंट लिखा। इसका मतलब कि गेट रिक्वेस्ट कोई भी अगर स्लैश पे मारेगा तो उसको ये चीज़ देखने को मिलेगी। मैं यहाँ पर ऐप डॉट पोस्ट भी लिख सकता था और इस केस में पोस्ट रिक्वेस्ट को हैंडल किया जाता और इसके बाद ये रिटर्न कर दिया जाएगा। सिंपल सी एक एपीआई हमने बना दी। Similarly app dot get slash item slash item ID करने से ये आइटम आईडी एक वेरिएबल बन गया क्योंकि हमने इसको करली ब्रैकेट्स के अंदर रखा हुआ है। और उसी के साथ साथ आप लोग यहाँ पर देखें कि read item, item ID colon end, Q colon union. अब ये यूनियन क्या है? इसका मतलब ये है क्यू या तो एक स्ट्रिंग हो सकता है या नन हो सकता है। अब अगर आप लोग लेटेस्ट वर्जन में हैं Python के तो आप इसको हटाकर कुछ इस तरह से लिख सकते हैं, एस टी आर और नन, ठीक है। और यहाँ पर हमने कहा इज इक्वल टू नन। अब आप में से कई लोगों को डाउट होगा कि यार ये क्या चीज़ है, और इसके लिए मैं आप लोगों को Python टाइप्स के बारे में बताने वाला हूँ। तो अब जल्दी से Python में टाइप्स किस तरह से काम करते हैं समझाने के लिए मैं एक फ़ाइल बनाऊंगा और मैं इसका नाम रखूंगा Python टाइप्स, ठीक है। ये करने के बाद मैं आप लोगों को एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ। मान लो आपने एक फंक्शन लिखा, आपने कहा ऐड, और ये दो नंबर्स को सम नहीं करता है। मान लो ये दो नेम्स को सम करता है, एक है फर्स्ट नेम, एक है लास्ट नेम, और ये आप लोगों को रिटर्न करके देता है फर्स्ट नेम प्लस लास्ट नेम, एक स्पेस भी लगा कर देता है और इसके बाद लास्ट नेम, ठीक है। अब मान लो मैंने लिखा F name is equal to Bill और L name is equal to Gates, और इसके बाद मैं यहाँ पर लिखूँ ऐड और मैं लिखूँ एफ नेम और एल नेम। अब मान लो फॉर सम रीज़न मैं चाहता हूँ कि मैं एफ नेम को कुछ ऐसा कर दूँ कि मैं एफ नेम डॉट स्ट्रिंग का कोई मेथड यूज़ कर पाऊँ, ठीक है, एफ नेम डॉट स्ट्रिंग का मेथड यूज़ कर पाऊँ। तो मैं बहुत आराम से ये काम कर सकता हूँ। मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ एफ नेम डॉट कैपिटलाइज और मेरा एफ नेम कैपिटलाइज हो जाएगा और उसके बाद मुझे जो नेम होगा वो फाइनल रिटर्न होकर मिल जाएगा। तो मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, प्रिंट कर सकता हूँ फाइनली नेम को। मैं राइट क्लिक करके इसको रन करके आप लोगों को दिखाता हूँ और आप देखो बिल गेट्स मुझे मिल जाएगा देखने को। अगर इसका बी स्मॉल भी होता और मैं यहाँ पर राइट क्लिक करके रन करूँ तब भी मुझे कैपिटल बिल गेट्स देखने को मिलता। फिर मान लो मैंने सोचा कि मैं एक काम करता हूँ, क्यों ना मैं इस फंक्शन के अंदर ही इस फंक्शनैलिटी को डाल दूँ। मैं क्यों इस फंक्शनैलिटी को इस फंक्शन के अंदर ना डालूँ, मैं क्यों पास करूँ कैपिटलाइज करके नेम को। मैं चाहता हूँ कि मेरा फंक्शन ही इस चीज़ को हैंडल कर ले। तो मैंने इस आइडिया को जो है ठुकरा दिया और मैं यहीं पर कोडिंग करने चला गया अपने फंक्शन में। आपने यहाँ पर देखा जैसे ही मैंने एफ नेम डॉट लिखा इसने मुझे स्ट्रिंग के मेथड्स जो है वो रिकमेंड करना शुरू कर दिए। जैसे ही मैं यहाँ पर जाऊँगा डेफ ऐड और मैं यहाँ पर लिखता हूँ फर्स्ट नेम डॉट, तो इसने मुझे स्ट्रिंग के मेथड्स दे दिए विच इज़ प्रीटी इंप्रेसिव। लेकिन अगर मैं यही काम आपको वी एस कोड में करके दिखाऊँ या किसी भी आप दूसरे एडिटर में जाते हैं, मैं यहाँ पर कोड लिखता हूँ विजुअल स्टूडियो कोड, और जैसे मैं इस कोड को लेकर जाऊँगा विजुअल स्टूडियो कोड में, मैं एक नई फाइल बनाता हूँ और आप लोगों को दिखाता भी हूँ। मानो मैंने इसको पेस्ट किया यहाँ पर और मैं यहाँ पर Python चुन लेता हूँ। जो मेरी फाइल है वो Python फाइल है, तो यहाँ पर मैं लैंग्वेज को Python कर देता हूँ। और आप यहाँ पर देखो जैसे ही मैं लिखूँगा फर्स्ट नेम डॉट, इसने मुझे कुछ भी रिकमेंड करके नहीं दिया। लेकिन अगर मैं यहाँ पर लिखता हूँ एफ नेम डॉट, तभी मुझे स्ट्रिंग के मेथड्स रिकमेंड करके दे रहा है। हाँ, कुछ एडिटर स्मार्ट हो सकते हैं, जैसे कि पाईचार्म काफ़ी स्मार्ट है, उसने अपना बेस्ट गेस लगाया और मुझे ऑटो सजेशंस जो है प्रोवाइड किए, which is pretty impressive on part of PyCharm. But जो भी एडिटर्स होते हैं बेसिक, वो कहेंगे आपसे कि भाई मुझे क्या मालूम फर्स्ट नेम स्ट्रिंग है, लिस्ट है या कुछ भी है, मुझे नहीं पता पाईचार्म क्या टेक्नोलॉजी यूज़ कर रहा है। काफ़ी बढ़िया टेक्नोलॉजी है जो कि आप लोगों को बता रहा है कि आपने मे बी इसने गेस किया कि यार एफ नेम आपने बिल और गेट्स दिया जो कि एक स्ट्रिंग है, तो क्योंकि आपके प्रोग्राम में ये फंक्शन यूज़ हुआ है एज अ स्ट्रिंग, तो ये भी देयर इज़ हाईली लाइकली कि स्ट्रिंग हो सकता है। तो let me show you some suggestions. मैं कुछ ना शो करूँ, इससे अच्छा मैं कुछ शो कर दूँ, which is pretty impressive. But just मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, वी एस कोड में या किसी भी दूसरे एडिटर में आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि आपको ड्रॉप डाउन देखने को मिले। ये प्रॉब्लम सॉल्व की जाती है यहाँ पर Python में टाइप्स का सपोर्ट ऐड करके। आप यहाँ बता सकते हो कि भाई जो मेरी फर्स्ट नेम है वो स्ट्रिंग होने वाली है और लास्ट नेम भी स्ट्रिंग होने वाली है, तो आप कुछ इस तरह से लिख सकते हो, first name string, last name string. And अब आपको यहाँ तो मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन वी एस कोड में या किसी और एडिटर में भी आपको देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं फर्स्ट नेम डॉट कैपिटलाइज, ये सब आ गया। अगर ये लिस्ट होती तो ये मुझे लिस्ट के मेथड्स दिखाता। अब मेक श्योर कि आप लोग नए वर्जन पे रहें। मैं Python 3.11 यूज़ कर रहा हूँ, 3.12 भी कर सकते हो आप यूज़। मैं पुराने वर्जन के बारे में क्या होता है क्या नहीं होता है वो नहीं बात करना चाहता, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें चेंज हो चुकी हैं। टाइपिंग मॉड्यूल से पहले इंपोर्ट करना पड़ता था कैपिटल लिस्ट को, मैं अभी वो नहीं करना चाहता। मैं जस्ट आप लोगों को बता रहा हूँ कि फर्स्ट नेम डॉट करके आप यहाँ पर लिस्ट के सारे मेथड्स एक्सेस कर सकते हो। आप बता सकते हो इसको कि ये स्ट्रिंग है और स्ट्रिंग के मेथड्स एक्सेस कर सकते हो। ये स्ट्रिंग और लिस्ट में से कोई एक भी हो सकता है। जैसे आप ये भी बता कह सकते हो कि या तो ये स्ट्रिंग हो सकता है या लिस्ट हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो आप इसमें अपेंड भी यूज़ कर सकते हो और आप कैपिटलाइज भी यूज़ कर सकते हो। तो इस तरह से जो है टाइप चेकिंग काम करती है Python के अंदर। ये करने का फ़ायदा क्या हुआ? बहुत सारे लोग आर्ग्यू कर सकते हैं कि यार ये तो चीज़ों को और मुश्किल बना रहा है, Python की ब्यूटी ही तो ये है कि हमें टाइप्स की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बट आप ज़रा सोचो कि आपने गलती से कुछ पास कर दिया यहाँ पर, अब ये स्ट्रिंग था नहीं, आपकी मिस्टेक हो गई, आपने नन पास कर दिया एक बड़े प्रोग्राम में, तो उस बड़े प्रोग्राम में आप एरर ढूंढते रह जाओगे, आपको नहीं पता चलेगा कि ये बेसिक एरर है, लेकिन ये एरर पकड़ लिया जाएगा रन टाइम पर ही, वो आपको बता देगा कि भाई ऐड को ये चीज़ पास की जा रही है, भाई ये गलत है। तो टाइप चेकिंग इसलिए इंपॉर्टेंट होती है। JavaScript में भी टाइप चेकिंग नहीं होती है, लेकिन हम टाइप स्क्रिप्ट का इस्तेमाल करते हैं क्योंकि हम इन्फोर्स करना चाहते हैं कुछ टाइप्स को। तो ये चीज़ आप लोगों को पता होनी चाहिए। अब यहाँ पर आप देखो FastAPI की डॉक्यूमेंटेशन में एक पूरा पेज डेडिकेट किया गया है टाइप्स इंट्रो पर, तो हम इस पर थोड़ा सा टाइम स्पेंड करेंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हो इन्होंने इसी बात को बताया हुआ है और यहाँ पर इन्होंने बताया कि आप डॉट टाइटल फंक्शन को यूज़ कर सकते हो। अब उसी के साथ साथ इन्होंने आप लोगों को, मैं बस शॉर्ट में आपको स्किम करके बता रहा हूँ कि क्या बताया गया है। मैं रिकमेंड करता हूँ कि आप ये टाइप्स इंट्रो वाला पेज ज़रूर पढ़ लेना FastAPI का, बट अगेन मैं इसको बहुत शॉर्ट में आप लोगों को कवर करके दिखाने वाला हूँ। आप देखो इन्होंने यहाँ पर बताया कि मेरा फर्स्ट नेम स्ट्रिंग है, लास्ट नेम स्ट्रिंग है, तो स्ट्रिंग के मेथड्स आपको रिकमेंड होंगे जब आप डॉट लिखोगे। तो आप ये भी बता सकते हो कि स्ट्रिंग या लिस्ट में से कुछ एक हो सकता है, स्ट्रिंग पाइप लिस्ट। आप ऐसा करोगे अगर तो आप लोगों को स्ट्रिंग और लिस्ट दोनों के मेथड्स को रिकमेंड किया जाएगा। अगर मैंने स्ट्रिंग और लिस्ट कर दिया तो मैं यहाँ पर अपेंड भी यूज़ कर सकता हूँ, मैं कैपिटलाइज भी यूज़ कर सकता हूँ, मैं सब कुछ यूज़ कर सकता हूँ। फिर इसके बाद मैं इसकी एक डिफ़ॉल्ट वैल्यू भी दे सकता हूँ। मान लो मैं नन देना चाहता हूँ इसकी डिफ़ॉल्ट वैल्यू, ये सेंस नहीं बना रही है इसलिए मैं डिफ़ॉल्ट वैल्यू लास्ट नेम की नन दे सकता हूँ। कोई अगर अपना लास्ट नेम नहीं बता रहा है तो हम उसका फर्स्ट नेम को ही कंप्लीट नेम मानेंगे, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि फर्स्ट नेम और इसके बाद प्लस लास्ट नेम हमने रिटर्न कर दिया। फर्स्ट नेम डॉट करके हमें स्ट्रिंग और लिस्ट दोनों के मेथड्स मिलेंगे। और वैसे अगर हम लोग, क्योंकि यहाँ पर अभी हम सिर्फ स्ट्रिंग को यूज़ कर रहे हैं तो मैं इसको डॉट कैपिटलाइज कर दूंगा। अब यहाँ पर समझाया गया है कि Python 3.9 में क्या होता था, 3.6 में क्या होता था। इन माय पर्सनल ओपिनियन आप लोगों को 3.9 और 3.6 की परवाह करने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि हम लेटेस्ट वर्जन में जो Python का बिल्ट इन टाइप्स हैं उनको ही यूज़ करेंगे, ठीक है। हम लोग यहाँ पर इस तरह से टाइपिंग से इंपोर्ट लिस्ट करके यूज़ नहीं करेंगे। पहले किया जाता था ये जब टाइप चेकिंग Python में नहीं हुआ करती थी इस तरह की, लेकिन अब क्योंकि आप इन्फोर्स कर सकते हो तो आप आराम से इस चीज़ को जो है यूज़ कर सकते हो। अब मान लो मैं ये बताना चाहता हूँ कि यार जो मेरी लिस्ट है वो नंबर्स की लिस्ट है, तो मैं यहाँ पर लिस्ट इंट कर दूंगा। और अगर मैं यहाँ पर लिखूँ फॉर आइटम इन मान लो फर्स्ट नेम, तो मैं यहाँ पर आइटम डॉट लिखूंगा ना जब, तो आइटम डॉट लिखने के बाद ये मुझे यहाँ पर स्ट्रिंग के मेथड्स तो दिखा ही रहा है, उसी के साथ साथ इंट के भी दिखाएगा। मान लो मेरी ये लिस्ट ही होने वाली है तो मैं आइटम डॉट करूँगा जैसे ही आप देखो I M G image real जो भी हमारे इंट के मेथड्स हैं वो ही शो कर रहा है ये, विच इज़ अमेजिंग। ठीक है, आप यहाँ पर देख सकते हो। तो मैं इसको अभी दोबारा से स्ट्रिंग और लिस्ट कर सकता हूँ। मैं ये भी बता सकता हूँ कि यार ये तीन के तीन की लिस्ट है और इंट इंट और तीसरा जो यहाँ पर हमारा इसके अंदर एलिमेंट आने वाला है वो लेट से एक स्ट्रिंग आएगा। तो अगर मैं इसमें पास करूँ, मान लो मैं एफ नेम को कर दूँ, मान लो ट्रू ट्रू ट्रू, तो इसने यहीं पर मुझे एरर दे दिया। इसने कहा कि भाई साहब ऐसा है, मैं एक्चुअली इसको कैपिटल टी करूँगा, ये एरर उसका नहीं था, ये एरर यहाँ पर ट्रू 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 जब मैंने किया तो ये यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने ऐड एफ नेम किया। तो मैंने यहाँ पर बता रखा है Python को कि यार देखो ये स्ट्रिंग हो सकती है या ये लिस्ट हो सकती है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर मैंने ट्रू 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 करके ऐड को पास कर दिया एफ नेम। अब मैंने लिस्ट ऑफ इंटीजर्स बोला था, लेकिन मैंने यहाँ पर दे दिया इसको लिस्ट ऑफ बूलियंस। चलो इसको रन करके देखते हैं और देखते हैं क्या होता है। मैं ये फॉर लूप हटाता हूँ यहाँ से, मैं इसको जैसे ही रन करूँगा यहाँ पर आप देखना कि इसको जैसे ही मैंने रन किया ये कह रहा है list object has no attribute capitalize. अब टाइप चेकिंग को अगर आपको वी एस कोड में इनेबल करना है तो ये सेटिंग को आपको बेसिक करना पड़ेगा और उसके बाद आपकी जो टाइप चेकिंग है वो इनेबल हो जाएगी। अब आप यहाँ पर देखो कि मैंने यहाँ पर जब 66 दिया तो ये मुझसे कह रहा है कि भाई ये गड़बड़ है, आप यहाँ पर 66 नहीं दे सकते क्योंकि आप कह रहे हो कि यार ये तो स्ट्रिंग है, लेकिन आप यहाँ पर 66 कैसे पास कर रहे हो। या फिर अगर ये गलती से मान लो डेटाबेस से मैंने कोई वैल्यू फैच की नन आ गया तो ये यहाँ पर मुझे बता देगा, कहेगा भाई साहब नन नहीं होना चाहिए, आपने बताया स्ट्रिंग है। लेकिन मान लो कभी कभी वो नन भी हो सकता है तो मैं उसको और नन ऐसे कर दूंगा। तो यहाँ पर आप देखो कि और नन मैं जैसे ही लिखूंगा यहाँ पर तब मेरा काम हो जाएगा। अब आप यहाँ पर देखो कि expression of type none can not be assign to a parameter of type string. इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि ये, ये कह रहा है कि देखो यार मान लो आपका ये नन होता है, ठीक है, और ये तो आपका नन है ही डिफ़ॉल्ट वैल्यू, तो देयर विल बी केसेस जब आप नन को कैपिटलाइज कर रहे होगे, capitalize is not a known member of none, ठीक है। तो आपको यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, एक इफ स्टेटमेंट लिखना पड़ेगा। आपको कहना होगा if not of first name, अगर फर्स्ट नेम नन नहीं है तब हम क्या करेंगे, तब हम इसको कैपिटलाइज करेंगे। या फिर मैं कह दूंगा if first name is not equals to none, is not equals to none तभी करेंगे। तब आप देखो यहाँ पर ये एरर चला गया। अभी मैं ये देखता हूँ ये क्या है, expected colon, expected colon. Okay, तो लेडीज़ एंड जेंटलमैन हम जो है Python में है, JavaScript में नहीं है, तो हमें इसको ऐसे लिखना पड़ेगा। अब यहाँ पर देखो ये मुझे बंच ऑफ एरर्स दे रहा है टाइप से रिलेटेड। ये कह रहा है कि भाई आप नन में नन जोड़कर ऐसे नहीं कर सकते, ये नहीं कर सकते, वो नहीं कर सकते। मुझे यहाँ पर ये सब कुछ सिखा रहा है, जो कि अच्छी बात है यार, क्योंकि फ्यूचर में मुझे एरर देखने को मिलेगा। इससे अच्छा मैं यहीं पर एरर देख लूँ वी एस कोड में रन करने से पहले ही, जो कि हर डेवलपर चाहता है कि उसको यहीं पर एरर मिल जाए, रन करने से पहले एरर उसको देखने को मिल जाए, ताकि वो यहीं पर फिक्स कर ले और रन टाइम पर परेशान ना हो, ठीक है। तो यहाँ पर अब आप ये देख सकते हो कि इसको जैसे ही आप बेसिक करोगे आप टाइप चेकिंग का जो है लाभ उठा सकते हो। मैं वी एस कोड को बंद करूंगा और सेम चीज़ आप लोगों को बताऊंगा कि पाईचार्म में कैसे करना है। आप लोगों को सिंपली जाना है प्रेफरेंसेस में और सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाना है आपको। सेटिंग्स में जाने के बाद आप प्लगइन्स में जाएं। प्लगइन्स में जाकर आप पाइलेंट इंस्टॉल कर लें, ठीक है। पाइलेंट को इंस्टॉल कर लें आप। ये एक प्लगइन है, इसको इंस्टॉल करने के बाद इनेबल कर लें, ओके। और उसके बाद आपको यहाँ पर देखो ये एरर्स देखने को मिल रहे हैं, expected type S T R got int instead. अब मैं यहाँ पर दोबारा से वापस आता हूँ और आप लोगों को यहाँ पर दिखाता हूँ कि और किस तरह से आप लोग जो है टाइप्स को इन्फोर्स कर सकते हो। अब आप क्लासेस बनाकर भी टाइप इन्फोर्स कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर क्लास पर्सन मैंने बना दिया और मैं कह रहा हूँ कि भाई जो मेरा वन पर्सन है वो ऑफ टाइप पर्सन होना चाहिए, तो आप ऐसा भी कर सकते हो, ठीक है। तो ये करने से आप लोगों को जो है इस तरह से आप जो भी मेथड्स हैं, जैसे मान लो मेरा जो नेम है वो स्ट्रिंग है, यहाँ पर आप यहाँ पर देखो नेम स्ट्रिंग है, तो मैं वन पर्सन डॉट स्ट्रिंग के मेथड्स, अगर मैंने वन पर्सन डॉट नेम किया उसके बाद मैं उसमें स्ट्रिंग के मेथड्स को यूज़ कर सकता हूँ। वन पर्सन डॉट लिखूंगा तो मुझे नेम वगैरह के सजेशंस आएंगे, which is an amazing thing, ठीक है। अब जो FastAPI है वो पाइडेंटिक पर आधारित है। पाइडेंटिक क्या होता है, ये एक लाइब्रेरी है टू परफॉर्म डेटा वैलिडेशन। ये इस चीज़ को एक दूसरी लेवल पर लेके जाता है और पाइडेंटिक एक बेस मॉडल आप लोगों को प्रदान करता है जिसकी सहायता से आप ये चीज़ कर सकते हैं। पाइडेंटिक में जितना मैंने बिल्ट इन आपको बताया Python के बारे में, उससे भी ज़्यादा फीचर्स होते हैं, लेकिन पाइडेंटिक को डिटेल में अभी हम नहीं देखेंगे। हम पाइडेंटिक के बारे में कि पाइडेंटिक क्यों बना है समझने के लिए टाइप हिंट्स के बारे में हमने सीखा, और हम लोग जो है पाइडेंटिक में से सिर्फ इतना जानेंगे कि आप बेस मॉडल को इंपोर्ट कर सकते हैं। बेस मॉडल को इंपोर्ट करने के बाद आपने सिंपली क्या करना है कि आपने बता देना है कि ये जो बेस मॉडल है हमारा वो मेरा टाइप होने वाला है। तो आप कोलन लगाकर बेस मॉडल कर सकते हैं किसी भी चीज़ का, अगर आप लोगों को टाइप करना है तो वो कैसे करना है ये मैं आप लोगों को बताता हूँ। तो मैं एक कोड कॉपी करूँगा जल्दी से आप लोग को ये चीज़ समझाने के लिए, और मैं यहाँ पर जल्दी से एक नई फाइल बनाने वाला हूँ जिसका नाम मैं रखने वाला हूँ पाइडेंटिक टेस्ट, ठीक है, डॉट पी वाई, और इसको मैं पेस्ट कर रहा हूँ यहाँ पर। और मैं इसको पेस्ट करने के बाद आप लोग को इसको चला कर दिखाता हूँ। तो मैं इसको रन करूँगा और आप लोग देखो यहाँ पर मैंने प्रिंट किया तो ये प्रिंट होकर आ गया, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर क्या कहा, मैंने कहा कि एक एक्सटर्नल डेटा है मेरे पास और मैंने कहा यूज़र एक्सटर्नल डेटा। अब मान लो इसमें फ्रेंड्स नहीं होता, फ्रेंड्स थ्री होता। अब यहाँ पर आप देखो नेम जो है इसमें रिक्वायर्ड नहीं है, लेकिन मैं इसमें चीज़ों को रिक्वायर्ड भी बना सकता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पर कुछ इस तरह से कह सकता हूँ कि जो नेम है उसकी डिफ़ॉल्ट वैल्यू जॉन डो होनी चाहिए और आईडी इंट आईडी रिक्वायर्ड है। तो मान लो मैं आईडीडी कर देता हूँ इसको रन करने की कोशिश करूँगा तो देखो यहाँ पर वैलिडेशन एरर आ गया और ये मुझसे कह रहा है कि ये चीज़ रिक्वायर्ड है। तो चीज़ों को वैलिडेट करने के लिए हम लोग पाइडेंटिक का इस्तेमाल करते हैं। ये सिर्फ इतना पाइडेंटिक है जितना आपको FastAPI यूज़ करने के लिए आना चाहिए, ठीक है। अब हम वापस आएंगे FastAPI पर और FastAPI को सीखेंगे। अगर आप लोग को ये लगता है कि यार जितना भी मैंने अभी आपको बताया टाइप्स के बारे में, पाइडेंटिक के बारे में, वो बोरिंग है, तो आपको आने वाले टाइम में भी पता चल जाएगा कि ये बोरिंग नहीं है, एक्चुअल में बहुत ज़्यादा यूज़फुल है FastAPI को सीखने के लिए, अगर आप FastAPI का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो। अब आप यहाँ पर देखो, मैंने कोलन लगाकर इंट लिखा, मैंने कोलन लगाकर एस टी आर लिखा और नन लिखा और मैंने इसकी डिफ़ॉल्ट वैल्यू को नन कर दिया। अब आपको समझ में आ रहा होगा कि ये सारी चीज़ें किस तरह से काम कर रही हैं, ये क्या लिखा है, क्यों लिखा है। मैं यहाँ पर लिस्ट भी दे सकता हूँ, मैं यहाँ पर डिक्शनरी भी दे सकता हूँ। मैं यहाँ पर कह सकता हूँ कि आइटम आईडी एक डिक्शनरी है जिसकी की एक इंट है और वैल्यू एक एस टी आर है, ये भी मैं लिख सकता हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों को पता होनी चाहिए। अभी मैं इसको दोबारा से इंट कर दूंगा और इंट करने के बाद आप देखो यहाँ पर कुछ भी मुझे प्रॉब्लम नहीं आएगी। मैं पाइडेंटिक की यूज़ करूँगा FastAPI में, इसीलिए मैंने आप लोगों को पाइडेंटिक बताया। अब हम लोग FastAPI से एक यूज़फुल ऐप बनाना सीखेंगे। गेट रिक्वेस्ट कैसे मारते हैं, पोस्ट रिक्वेस्ट कैसे मारते हैं, किस तरह से डेटा को पास किया जाता है, टेम्पलेट्स कैसे बनाते हैं, ये सारी चीज़ें देखने वाले हैं। सो गाइस, अब हम लोग बनाने वाले हैं एक वेबसाइट, एक real world project FastAPI का इस्तेमाल करते हुए, और उसकी सहायता से हम लोग FastAPI की और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, कॉन्सेप्ट्स हैं जो कि सीखने वाले हैं। तो मैं यहाँ पर सबसे पहले आप लोगों को क्या करने वाला हूँ, ये बताने वाला हूँ कि टेम्पलेट्स को FastAPI में किस तरह से इस्तेमाल किया जाता है। तो हम लोग यहाँ पर सिंपली सर्च करेंगे FastAPI टेम्पलेट्स को, और यहाँ पर आप देख सकते हैं FastAPI का टेम्पलेट वाला पेज खुल गया है। और यहाँ पर आप देखिए कह रहे हैं पिप इंस्टॉल कर लो Jinja two, let's do it, let's do it, okay. तो हम क्या करेंगे, टर्मिनल खोलेंगे अपना जल्दी से। तो हमारा टर्मिनल आ गया यहाँ पर, और हम टर्मिनल के अंदर नए टर्मिनल में पिप इंस्टॉल जिंजा टू करेंगे। मेक श्योर कि आपका वर्चुअल एनवायरनमेंट एक्टिवेट है। अगर आप लोग कोई दूसरा एडिटर यूज़ कर रहे हैं तो मैंने यहाँ पर अपना वर्चुअल एनवायरनमेंट एक्टिवेट कर रखा है, ठीक है। ये करने के बाद मैं सिंपली क्या करूँगा, अपने मेन डॉट पी वाई में जाऊँगा। ये जो पाइडेंटिक टेस्ट और Python टाइप्स हैं, जस्ट मैंने आप लोग को लर्निंग पर्पज़ के लिए बताया था। तो मैं एक नया डायरेक्टरी बनाऊंगा और मैं उसका नाम ट्यूटोरियल रखूँगा, और ये सारी जो अननेसेसरी फाइल्स हैं, अननेसेसरी फॉर आवर प्रोजेक्ट, उसको मैं ट्यूटोरियल वाली डायरेक्टरी में मूव कर दूंगा, ठीक है। और ये जो मेन डॉट पी वाई है, ये हमारी मेन फाइल है। ये मेन फाइल इसको मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर हम अपना जो प्रोजेक्ट है वो बनाने वाले हैं। सो लेट्स सी कि किस तरह से टेम्पलेटिंग की जा सकती है FastAPI के अंदर। तो यहाँ पर कुछ चीज़ें इंपोर्ट करने को कही जा रही है हमसे FastAPI में, उनको हम इंपोर्ट करेंगे। पहला है कि response, H T M L response FastAPI से किस तरह से हमें देना है। फिर उसके बाद दूसरी चीज़ है कि स्टैटिक फाइल्स को कैसे सर्व करना है। फिर इसके बाद है कि किस तरह से हम लोग जिंजा टू टेम्पलेट्स को यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं चाहूँगा कि जिस तरह से फ्लास्क में मैं एक फोल्डर बना सकता हूँ स्टैटिक नाम से, और मैं एक टेम्पलेट्स नाम से फोल्डर बना सकता हूँ। मैं यहाँ पर डायरेक्टरी पर क्लिक करूँगा और यहाँ टेम्पलेट्स पर क्लिक करूँगा। एक स्टैटिक नाम से फोल्डर बन गया, एक टेम्पलेट्स नाम से फोल्डर बन गया। मैं चाहता हूँ कि जो मेरी स्टैटिक फाइल्स हैं वो सर्व हों मेरे स्टैटिक फोल्डर से, तो मैं इसको कुछ इस तरह से करूँगा। और उसी के साथ साथ मैं अपना टर्मिनल जो है उसको भी यहाँ पर मैं ओपन करूँगा। तो मेरा टर्मिनल यहाँ पर है। अब देखो कि हमारा जो FastAPI का सर्वर है वो ऑटोमेटिकली रीस्टार्ट हो जाता है जैसे जैसे हम लोग चेंजेस करते हैं उसमें। तो अगर आपका कोई भी छोटा मोटा चेंज होता है तो आपका सर्वर ऑटोमेटिकली रीस्टार्ट हो जाएगा। And let me show you कि अभी यहाँ पर अगर मैं होम पेज पर जाऊँ या मान लो मैं स्लैश स्टैटिक पर जाऊँ, स्टैटिक, तो यहाँ पर डिटेल नॉट फाउंड आ रहा है। बट अगर मैं अपने स्टैटिक फोल्डर के अंदर एक नई फाइल बना दूँ और इसका नाम मैं style dot C S S रख दूँ और इसके अंदर मान लो मैं सिर्फ CSS लिख दूँ और मैं static slash style dot C S S लिखूँ, तो आप देखो यहाँ पर ये style dot C S S मैं एक्सेस कर पा रहा हूँ, जिसका मतलब कि मेरी जो CSS फाइल है ये काम कर रही है, ठीक है। सो आई होप कि आपको समझ में आया किस तरह से स्टैटिक फाइल्स को सर्व करना है। फिर उसके बाद अगर टेम्पलेट्स को यूज़ करना चाहता हूँ मैं FastAPI के अंदर, तो सिंपली मैं क्या करूँगा, मैं कहूँगा कि जो मेरी टेम्पलेट्स हैं, मैं कहूँगा templates is equal to Jinja two templates directory is equal to templates. Templates नाम से एक डायरेक्टरी है जिसमें मेरी टेम्पलेट्स हैं। इसमें अपनी पहली फाइल बनाऊंगा, उसका नाम मैं रखूँगा index dot H T M L, ठीक है। Index dot H T M L नाम से मैंने एक नई फाइल इसमें बना दी, ठीक है। अब आप चाहो तो इसमें और भी बहुत सारी फाइल्स बना सकते हो और उनको किस तरह से सर्व करना है ये सब आप देख सकते हो। बट मैं यहाँ पर एक बहुत ही बेसिक सी चीज़ बनाने वाला हूँ। मैं यहाँ पर बनाने वाला हूँ एक ऐसी ऐप जो कि आपके नोट्स को सेव करती है। बहुत ही बेसिक सी ऐप है, आपके नोट्स को सेव करेगी। तो यहाँ पर आप देखो, जब आप स्लैश पे जाओगे तो मैं चाहूँगा कि हमें हमारी नोट्स ऐप का होम पेज देखने को मिले, ठीक है। तो मैं ये जो ऐप डॉट गेट है यहाँ से हटाऊंगा और इस ऐप डॉट गेट को मैं स्लैश कर दूंगा। मैं चाहता हूँ कि ये चीज़ मुझे स्लैश पर मिले। तो मैंने लिखा app dot get slash response class is equal to H T M L response मैंने लिखा, और रिक्वेस्ट जो है उसको मुझे इंपोर्ट करना पड़ेगा। तो मैं इंपोर्ट दिस नेम करूँगा। इनफैक्ट जो रिक्वेस्ट है वो कहाँ से आ रही है, विल हैव टू सी, तो FastAPI से आ रही है। तो हमें FastAPI से ही इंपोर्ट करनी पड़ेगी रिक्वेस्ट। तो हम FastAPI से रिक्वेस्ट को भी इंपोर्ट कर लेते हैं। अब ये कह रहा है ये दो चीज़ें लेगा, एक रिक्वेस्ट लेगा, एक आईडी लेगा जो कि स्ट्रिंग है। मैं इस केस में आईडी नहीं ले रहा हूँ क्योंकि ये मेरा होम पेज है, तो मैं इसको रिमूव करूँगा। यहाँ पर लिखूंगा index dot H T M L. Request हमें पास करनी पड़ेगी, आईडी में पास करना नहीं चाहता। अब मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि क्या ये index dot H T M L को पास भी करती है कि नहीं। तो मैं लिखता हूँ I am index dot H T M L. Let's see कि जो हमारा होम पेज है उस पर हमें index dot H T M L देखने को मिलती है कि नहीं। येस, हमें देखने को मिल रही है I am index dot H T M L, which means कि हमारा जो basic index dot H T M L वाला पेज है वो तो हमें देखने को मिल गया है। अब आप लोग क्या करें कि पाईमोंगो को इंस्टॉल कर लें। पाईमोंगो आप कैसे इंस्टॉल करोगे, आपको सिंपली करना है पिप इंस्टॉल पाईमोंगो। तो आप यहाँ पर लिखो पिप इंस्टॉल पाईमोंगो और पाईमोंगो इंस्टॉल हो जाएगा। तो मेरा पाईमोंगो पहले से इंस्टॉल्ड है, तो मैं पाईमोंगो पे ज़्यादा मेहनत नहीं करूँगा इंस्टॉल करने, करने के लिए बार बार। फ्रॉम पाईमोंगो import Mongo client, ये आप लोग को लिखना है। और आप लोगों को कनेक्शन जो है अपने MongoDB इंस्टेंस से बनाने के लिए लिखना है con is equal to Mongo client. और जो मोंगो क्लाइंट है आप इस पर कंट्रोल क्लिक करेंगे तो ये देखो आपको बता रहा है कि आप इसमें क्या-क्या दे सकते हैं। अब आप देखो ये client for MongoDB instance लिख कर आ रहा है और ये आप लोग को बताएगा कि आपको क्या-क्या देना है, किस तरह से देना है। तो आपको जो URI है वो पास कर सकते हो, वरना आप होस्ट पैरामीटर जो है वो पास कर सकते हो, वरना आप लोग मोंगो की डॉक्यूमेंटेशन पे भी जा सकते हो। मैं तो हमेशा यही करता हूँ, MongoDB पाई मोंगो क्लाइंट, ठीक है, मैंने सिंपली ये लिखा और मोंगो क्लाइंट किस तरह से काम करता है मैं देख सकता हूँ यहाँ पर। तो मुझे मोंगो क्लाइंट से कनेक्शन बनाने के लिए मैं सिंपली जो URI है URI string यहाँ पर पास कर दूंगा। तो इस केस में भी मैं यही करूँगा कि मैं अपनी जो URI string है उसको पास करूँगा और मैं आऊँगा यहाँ पर MongoDB Compass में, यहाँ पर आऊँगा, मैं डिस्कनेक्ट करूँगा और मैं अपना ये जो मेरा पासवर्ड के साथ पूरा URI है उसको यहाँ पर लिख दूंगा और मेरा जो कनेक्शन है वो मुझे यहाँ पर आ, मेरा कनेक्शन जो है वो बन जाएगा, यानी कि मैं MongoDB, MongoDB instance से कनेक्ट हो जाऊंगा, ठीक है। विद that set मैं क्या करूँगा, चेक करूँगा कि मेरा जो MongoDB इंस्टेंस है उससे कनेक्शन हो पा रहा है कि नहीं हो पा रहा है। तो मैंने यहाँ पर स्लैश टेस्ट लिखा हुआ है, आप देखो हम टेस्ट डेटाबेस यूज़ कर रहे हैं, बट मैं टेस्ट डेटाबेस यूज़ नहीं करना चाहता। मैं MongoDB Compass में जाकर एक नया डेटाबेस बनाऊंगा जिसका नाम मैं रखने वाला हूँ नोट्स, और मैं स्मॉल में ही रखूँगा नोट्स, कलेक्शन का नाम रखूँगा नोट्स, एंड मैं क्रिएट डेटाबेस पर क्लिक करूँगा। तो नोट्स के अंदर नोट्स और इसके अंदर कोई डेटा नहीं है, तो मैं क्या करूँगा, सिंपली मैं कहूँगा भाई मेरा नोट्स डेटाबेस मैं यूज़ करना चाहता हूँ। तो अभी हमारी यहाँ पर index dot H T M L बहुत अच्छी तरह से चल रही है। अब हमारा जो अगला टारगेट है वो ये है कि किस तरह से हम लोग MongoDB से कनेक्ट हो पाए। तो मैं यहाँ पर सिंपली क्या करूँगा, मैंने लिखा con is equal to Mongo client और मैंने यहाँ से स्लैश जो डेटाबेस का नाम था वो हटा दिया। मैं यहाँ पर लिखूँगा कॉन, या मैं कहूँगा डॉक्स इज इक्वल टू, मैं लिखूँगा कॉन डॉट नोट्स जो कि मेरे डेटाबेस के नाम है, डॉट नोट्स जो कि मेरे कलेक्शन का नाम है, और इसके बाद मैं लिखूंगा डॉट फाइंड वन, और मैं सिर्फ एक डॉक्यूमेंट जो है फेच करूंगा। और आप लोगों की आसानी के लिए मैंने यहाँ पर एक डॉक्यूमेंट इंसर्ट भी कर दिया डेटाबेस में, जो कि मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, और आप भी कर सकते हो। मैं एक और कर देता हूँ, यहाँ पर ऐड डेटा में जाकर इंसर्ट डॉक्यूमेंट करूँगा। एक बहुत ही बेसिक सा नोट्स मैं ऑब्जेक्ट बना रहा हूँ। मैं यहाँ पर लिख दूंगा नोट्स और मैं यहाँ पर लिख दूंगा I am a note, rather मुझे नोट लिखना चाहिए यहाँ पर, और मैं लिख दूंगा I am a note, insert किया note I am a note, ठीक है। तो ये यहाँ पर जब मैंने फाइंड वन किया इसको, तो डॉक्स में क्या हुआ, सारे डॉक्यूमेंट्स मेरे पास आ जाएंगे। तो मैं प्रिंट करूँगा डॉक्स, और इसके बाद अगर मैं हिट करूँ अपने डेटाबेस को, यानी कि मैं इसको रीलोड करूँ, मान लो मैं बार बार रीलोड करूँ, तो मेरे पास बहुत सारे ये आने चाहिए टर्मिनल में प्रिंट स्टेटमेंट्स जो कि सारे डेटाबेसेस को मुझे दिखाएंगे। तो आप यहाँ पर देखो मुझे फाइंड वन करके बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर दिखाए जा रहे हैं। अगर मैं चाहूँ कि फाइंड वन ना करूँ, सिर्फ फाइंड करूँ, तो फाइंड अगर मैं करूँगा तो मुझे फॉर लूप से फॉर डॉक इन डॉक्स और प्रिंट डॉक ऐसे लिखना होगा, ठीक है। तो मैं अगर अब हिट करूँ डेटाबेस को, रीलोड करूँ, तो आप लोग देखो यहाँ पर सारे डॉक्यूमेंट्स मुझे देखने को मिल रहे हैं। मैं फॉर लूप से सारे डॉक्यूमेंट्स को फेच कर सकता हूँ, ठीक है। तो ये चीज़ आप कर सकते हो। मैं ये दूसरा वाला हटा देता हूँ यहाँ से। अभी मैं इसको रीलोड करूँगा तो आप देखो यहाँ पर ये फॉर लूप जो है चलेगा और ये मुझे एक एक करके सारे डॉक्स जो है वो दे देगा। तो मैंने लिखा फॉर डॉक इन डॉक्स और इसने मुझे जो है सारे डॉक्स दे दिए, ठीक है। तो ये अभी रीस्टार्ट हो रही है एप्लीकेशन। दोबारा से हिट करता हूँ डेटाबेस, या फिर मैं कहूँगा एप्लीकेशन। तो अभी मैं यहाँ पर देख रहा हूँ, इनफैक्ट यहाँ पर दोनों आईडीज़ मुझे टर्मिनल में देखने को मिल रही हैं, जैसे कि आप देख सकते हो, ये भी देखने को मिल रही है, ये भी देखने को मिल रही है। तो दो दो आईडीज़ हमें देखने को मिल रही है टर्मिनल में, एक एट बी और एक एट सी। जो एट बी वाला डॉक्यूमेंट है वो ये है और जो एट सी वाला डॉक्यूमेंट है वो ये है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, Bootstrap पर जाएंगे। तो मैं एक वेबसाइट डालूंगा यहाँ पर गेट Bootstrap डॉट कॉम। ये एक वेबसाइट है जिससे कि आप लोग बहुत ही अच्छे अच्छे यूज़र इंटरफेसेस बहुत कम टाइम में बना सकते हो। तो मैं गेट Bootstrap डॉट कॉम पर जाने के बाद यहाँ से जो सोर्स कोड है उसको कॉपी करूँगा। अ, मैं इनकी जो स्टार्टर टेम्पलेट है, मैं सी डी एन स्टार्टर पे क्लिक करता हूँ और, अ, उन्होंने यहाँ पर अपनी पूरी टेम्पलेट बना रखी है। But let me show you something. मैं डॉक्स पर जब जाऊँगा ना तो यहाँ पर इन्होंने एक अपना स्टार्टर टेम्पलेट दिया हुआ है और उस स्टार्टर टेम्पलेट को मैं यूज़ करूँगा, डालूंगा उसको index dot H T M L के अंदर और इनके कंपोनेंट्स को मैं यूज़ करना शुरू कर दूंगा, ठीक है। तो मैं डेफिनेटली इसको थोड़ा सा अच्छा बनाऊंगा। अभी तक मैंने ये जितनी भी चीज़ें ट्राई आउट करी हैं यहाँ पर, इनको सबको हटाऊंगा मैं। मैं सारे डॉक्यूमेंट्स को यहाँ पर फेच तो ज़रूर करूँगा, लेकिन मैं इन डॉक्यूमेंट्स को मैं लिखूँगा फॉर, uh, डॉक इन डॉक्स और मैं यहाँ पर लिखूँगा, uh, न्यू डॉक्स डॉट अपेंड और इसमें क्या अपेंड करूँगा मैं, मैं एक तो आईडी लूँगा डॉक आईडी, और MongoDB में अंडरस्कोर आईडी होती है तो मैं इस तरह से लिखूँगा इसको। फिर मैं यहाँ पर लिखूँगा नोट डॉक और यहाँ पर मैं नोट लिखूँगा, ठीक है। और डेफिनेटली ये JavaScript नहीं है तो डबल कोट तो डालना पड़ेगा। New docs is equal to एक एम्प्टी स्ट्रिंग यहाँ पर डालूंगा और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, न्यू डॉक्स कुछ इस तरह से लिख दूंगा, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर न्यू डॉक्स लिख दिया और न्यू डॉक्स लिखने के बाद मैं सिंपली यहाँ पर index dot H T M L पर आऊँगा। मुझे यहाँ पर कुछ एरर देखने को मिल रहा है, लेट मी सी कि वो एरर क्या है। New docs colon new docs करना पड़ेगा यहाँ पर और हमारा एरर जा चुका है। अब मैं यहाँ पर एक नैव बार लेकर आऊँगा जल्दी से। तो नैव बार लाने के लिए मैं सिंपली क्या करूँगा, गेट Bootstrap डॉट कॉम पर जाऊँगा, नैव बार पर जाऊँगा। तो मेरा नैव बार कहाँ पर है, नैव बार यहाँ पर है। नैव बार पर मैंने क्लिक किया एंड नैव बार पर क्लिक करने के बाद एक बहुत ही बेसिक सा नैव बार मैं इंपोर्ट करूँगा। ये वाला नैव बार मेरा फेवरेट नैव बार है, अगर आप इस चैनल से जुड़े हुए हैं you know what I am talking about, ठीक है। अब मैं यहाँ पर लिखूँगा डिव डॉट कंटेनर और डिव डॉट कंटेनर लिखने के बाद मैं यहाँ पर डिव डॉट कंटेनर लिख देता हूँ और डिव डॉट कंटेनर लिखने के बाद टैब दबाऊँगा और उसके बाद यहाँ पर मैं सिंपली, अ, नोट्स डालने के लिए एक फॉर्म बनाना चाहूँगा। और उससे भी पहले मैं पता है क्या करूँगा, ये देखूँगा यार जो मेरी ऐप है वो कहाँ तक पहुँची, चल भी रही है ठीक से कि नहीं चल रही है, क्या उसका टाइटल वाइटल सब सेट है कि नहीं है। ओ वाओ, इंटरनल सर्वर एरर आ गया। एंड लेट्स सी कि इंटरनल सर्वर एरर क्यों आ रहा है। तो मैंने यहाँ पर docs for doc in docs लिखा और इसके बाद मैंने new docs dot append I D doc I D किया और यहाँ पर मैंने नोट डॉक नोट किया। एंड यू नो व्हाट, हमारे यहाँ पर नोट है ही नहीं पहले डॉक्यूमेंट में। तो लेट्स एडिट दिस डॉक्यूमेंट और इसमें हम क्या करेंगे, एक एडिट करेंगे और यहाँ पर हम लिखेंगे नोट और इसके बाद यहाँ पर मैं लिख दूंगा हेलो फ्रॉम नोट्स, ठीक है। कुछ इस तरह से मैं इसको अपडेट कर दूंगा और अपडेट करने के बाद मैं इसको रीलोड करूंगा तो होपफुली ये चलेगा। शायद सर्वर रीस्टार्ट हो रहा है अभी। Let me see what the error is, मुझे एग्जैक्ट एरर देखना पड़ेगा ये पता लगाने के लिए कि ये क्यों नहीं चल रहा है। तो मैं नीचे स्क्रॉल कर रहा हूँ और स्क्रॉल करते करते यहाँ पर मुझे देखने को मिल रहा है exception in unhashable type list. Okay, तो ये कह रहा है unhashable type list. Actually problem ये है कि मुझे इसको डबल कोट्स में डालना पड़ेगा क्योंकि ये JavaScript तो है नहीं, तो मुझे इसको डबल कोट्स में डालना होगा and it should work now for sure, for sure, and it work, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि index dot H T M L के अंदर मैं अभी यहाँ पर आकर एक टाइटल दे दूंगा और इसका नाम मैं रख दूंगा let us say I notes, take your notes at as per your convenience, ठीक है। मैं सिर्फ टेक योर नोट्स लिख देता हूँ और ईजी ईजी पीजी कर देता हूँ इसको इस तरह से। और यहाँ पर भी मैं आई नोट्स लिखना चाहूँगा ब्रांडिंग में, नैव बार की जगह आई नोट्स। और इसके बाद आप अलग-अलग पेजेस बना सकते हो, जैसे होम बना दिया आपने, फिर आपने अबाउट बना दिया, कॉन्टैक्ट अस बना दिया, you know what I am talking about, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप बना सकते हो। तो मैं इसको भी ज़रा रिमूव करूँगा, बाकी के जितने भी एल आई लगे हुए हैं ड्रॉप डाउन और डिसेबल, और मैं रीलोड करके आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ कि आई नोट्स में होम, अबाउट और यहाँ पर एक सर्च बार भी है। मे बी आप इसको यूज़ करना चाहो अपने नोट्स को सर्च करने के लिए, बट That is a story of some other video. अभी यहाँ पर हम क्या करेंगे, फॉर्म्स में जाएंगे और एक बेसिक सा फॉर्म डालेंगे जो कि हमें हेल्प करेगा to submit a note to the database. ठीक है, तो लेट्स गो। ठीक है, इसको मैं कॉपी करूँगा और यहाँ पर मैं इसको पेस्ट करूँगा। कहाँ पर करूँगा, मैं इसको पेस्ट करने वाला हूँ कंटेनर के अंदर, और कंटेनर के अंदर मैं एक हेडिंग डालूंगा और मैं लिखूँगा एच वन, मैं लिखूँगा एच वन टैब और उसके बाद लिखूँगा, अ, start adding your note to the database. ठीक है, और ये करने के बाद मैं सिंपली इसको रीलोड करूँगा और आप लोग देखो start add your note, adding your note, okay, adding your note to the database, और ये चीज़ हमारे पास आ चुकी है। यहाँ पर ईमेल एड्रेस पासवर्ड लिखा हुआ है, बट डोंट वरी, मैं यहाँ पर जो नोट्स हैं वो लिख दूंगा। तो मैं काम करता हूँ, यहाँ पर नोट टाइटल लिख देता हूँ और यहाँ पर टाइटल कर देता हूँ। इसे कॉपी करके मैं यहाँ पर भी टाइटल करूँगा और यहाँ पर मैं टेक्स्ट करूँगा, यहाँ पर भी मैं टाइटल करूँगा, यहाँ पर भी टाइटल करूँगा। अब ये एरर क्यों आ रहा है, ये कह रहा है आईडी ग्लोबल एट्रीब्यूट। ओके, तो मैं दो जगह पर सेम आईडी नहीं डाल सकता। ओके, गॉट इट। तो मैंने यहाँ पर नोट टाइटल किया, इसके बाद मैं नोट डिस्क्रिप्शन करूँगा। तो मैं नोट डिस्क्रिप्शन के लिए सिंपली यहाँ पर लिख दूँगा, अ, नोट डी ई एस सी, मैं डी ई एस सी लिखूँगा। तो जहाँ जहाँ टाइटल लिखा है वहाँ वहाँ मैं डी ई एस सी लिखूँगा, D E S C, D E S C, और ये हेल्प वाली लाइन हटाता हूँ यहाँ से, D E S C, D E S C, type text, okay. तो यहाँ पर देखो ईमेल एड्रेस लिखा था पहले, अब नोट टाइटल नोट डिस्क्रिप्शन यहाँ पर आ जाएगा। ठीक है, तो नोट टाइटल हमने लिखा और नोट डिस्क्रिप्शन हमने लिखा, और इसके बाद इस फॉर्म को मैं सबमिट करूँगा एज पोस्ट। तो मैं कहूँगा method is equal to post. ठीक है, और method is equal to post करने के बाद ये फॉर्म को मैं सबमिट कर दूंगा। और मैं यहाँ पर सिंपली क्या करूँगा कि नीचे आकर कुछ नहीं, बस एक और कंटेनर बनाऊंगा, और एक और कंटेनर बनाने के बाद यहाँ पर अपने सारे के सारे जो, अ, जो मेरे डॉक्यूमेंट्स हैं उनको मैं शो करूँगा। तो मैं सिंपली क्या करूँगा, यहाँ पर लिखूँगा जिंजा हाउ टू, और मैं यहाँ पर लिख दूंगा यूज़ फॉर लूप। मैं चाहता हूँ यहाँ पर मेरे सारे नोट्स आएँ, तो यहाँ पर आप इस तरह से लूप्स स्टार्ट कर सकते हो जिंजा में। आप लोग को लूप्स के बारे में जिंजा में ऑनलाइन कोई भी गाइड बता सकती है। और मैं यहाँ पर सिंपली क्या करूँगा कि मैं जिंजा FastAPI लिख देता हूँ, जिंजा टू, जिंजा टू लिख देता हूँ, ओके, तो यहाँ पर Jinja two tutorial, template designer documentation, let me see, कोई मुझे बहुत ही सिंपल सा, हाँ this is what I was looking for actually. आप देखो यहाँ पर मैं फॉर लूप लगाकर मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ आइटम डॉट, और मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ, मैं क्या भेज रहा हूँ, न्यू डॉग्स भेज रहा हूँ, मैं न्यू डॉग्स भेज रहा हूँ, मैं न्यू डॉग्स को आइट्रेट कर सकता हूँ और आइट्रेट करने के बाद मैं कह सकता हूँ आइटम डॉट नोट, ठीक है। तो आइटम में नोट है तो मैंने यहाँ पर आइटम डॉट नोट कर दिया। अब मुझे मालूम है मैंने यहाँ पर डी ई एस सी लिखा है और टाइटल लिखा है, but we'll get back to that very soon. अभी हम यहाँ पर बस ये देखते हैं कि क्या इस पेज को रिफ्रेश करके हमें देखने को मिल रहा है हेलो फ्रॉम नोट्स और I am note, yes मिल रहा है, यानी कि हम सारे नोट्स को डेटाबेस में से फेच कर पा रहे हैं। तो मैं यहाँ पर सिंपली क्या करूँगा, एक एच टू लिखूँगा और एच टू लिखने के बाद मैं यहाँ पर लिखूँगा सिंपली, uh, योर नोट्स, ठीक है। योर नोट्स लिखने के बाद यहाँ पर आपके सारे नोट्स आएंगे। तो मैं यहाँ पर एक डिव लगा देता हूँ और डिव के अंदर इसको ए एच रेफ नहीं करूँगा, मैं इसको ए एच रेफ नहीं करूँगा, रादर मैं यहाँ पर आपका जो नोट है उसको डायरेक्टली डिस्प्ले करा दूंगा कुछ इस तरह से। तो आप देखो ये कुछ ऐसा दिखने वाला है, your notes, hello from notes, I am, I am a note, ये सब आपके नोट्स हैं, ठीक है। आप इन नोट्स को अलग-अलग तरह से फ्रंट एंड में डिस्प्ले करा सकते हो। और note title, note D E S C, आप कुछ इस तरह से नोट का टाइटल, नोट का डिस्क्रिप्शन यहाँ पर इस फॉर्म को फिल करके ऐड भी कर सकते हो नोट। अब, अब हमारे पास जो फाइनल काम रह गया है वो ये रह गया है कि ये जो हमारा नोट्स है इसका हम एक स्कीमा बनाएं और स्कीमा बनाने के बाद उस स्कीमा को इन्फोर्स करें ताकि FastAPI हम लोग को टाइप हिंट्स दे पाए, हमारी टाइप्स में हेल्प कर पाए। और उसी के साथ साथ FastAPI के जो पाइडेंटिक फीचर है उसका हम लोग यूज़ करेंगे अभी। और उसी के साथ साथ क्योंकि हम नोट्स में टाइटल और डिस्क्रिप्शन हम यूज़ कर रहे हैं, नोट यूज़ नहीं कर रहे हैं, तो ये फील्ड मैं डिलीट करूँगा यहाँ से और हम टाइटल और डिस्क्रिप्शन ये यूज़ करेंगे। तो जो सबसे पहले मैं करने वाला हूँ वो है फोल्डर स्ट्रक्चर पे काम, और फोल्डर स्ट्रक्चर पे काम होना बेहद ज़रूरी है। तो चलो फोल्डर स्ट्रक्चर पे सबसे पहले काम करते हैं। अब फोल्डर स्ट्रक्चर पे मैं क्या काम करना चाहता हूँ, इन फाइल्स को ऑर्गेनाइज करना चाहता हूँ और आप लोगों को FastAPI के रूट से इंट्रोड्यूस कराना चाहता हूँ। तो जो पहली फाइल है वो मैं बनाने वाला हूँ इंडेक्स डॉट पी वाई। आप इसको मेन डॉट पी वाई में भी रख सकते हो, मैं लेकिन इंडेक्स डॉट पी वाई इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि मैंने main dot P Y already बना ली है और मैं इन फोल्डर्स को कोलैप्स कर रहा हूँ। तो मैं जल्दी से यहाँ पर राइट क्लिक करके न्यू Python फाइल करूँगा और इंडेक्स डॉट पी वाई लिखूंगा यहाँ पर, ठीक है। तो ये इंडेक्स डॉट पी वाई नाम से मैंने फा-, फाइल बना ली है। तो यहाँ पर मैं सिंपली लिखूंगा from FastAPI import FastAPI, वही जो मैंने ऑलरेडी आप लोगों को बता रखा है, FastAPI हम लोग इंपोर्ट करेंगे। फिर उसके बाद आप लोग यहाँ पर देखो मैं क्या करूँगा, मैं।
एक राउट्स नाम की फोल्डर बनाऊंगा, ठीक है। तो एक डायरेक्टरी बनाऊंगा, उसका नाम मैं रखूँगा राउट्स, ठीक है। इसके अंदर हमारे सारे के सारे राउट्स रहेंगे और इन राउट्स में क्या होगा, लॉजिक रहेगा पूरा का पूरा। जो चीज़ हम यहाँ फैला कर लिख रहे थे ये हम अब अपनी फाइल्स को ऑर्गेनाइज करते हुए लिखेंगे। तो मैं जल्दी से आप लोग को बताता हूँ कि मैं क्या करने वाला हूँ। मैं राउट्स के अंदर एक नई Python फाइल बनाने वाला हूँ जिसका नाम मैं रखने वाला हूँ notes dot P Y, ठीक है। अब नोट्स डॉट पी वाई क्या है, तो मैं यहाँ पर लिखूंगा from FastAPI import A P I router. A P I router एक राउटर होता है जो कि FastAPI में उपलब्ध होता है और इसको फिर आप लोग अपनी इंडेक्स डॉट पी वाई में प्लग इन कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद मैं एक मॉडल्स नाम का फोल्डर बनाऊंगा। आप देखो मैं चीज़ों को किस तरह से स्ट्रक्चर कर रहा हूँ। मॉडल्स नाम का मैं एक फोल्डर बनाऊंगा और मॉडल्स नाम के फोल्डर में मैं एक फ़ाइल बनाऊंगा और वो एक Python फाइल होगी और उसका नाम मैं रखूँगा नोट डॉट पी वाई, ठीक है। नोट्स नहीं, नोट डॉट पी वाई मैंने इसका नाम रखा। नोट डॉट पी वाई क्यों रखा, क्योंकि मैं इसको एक मॉडल बनाना चाहता हूँ जिसका नाम नोट होगा। तो हम लिखेंगे from Pydantic import base model, और ये पहली बार हम पाइडेंटिक यूज़ कर रहे हैं अभी यहाँ पर। मैं सिंपली क्या करूँगा, एक क्लास बनाऊँगा और उसका नाम मैं रखूँगा नोट और उसको मैं बेस मॉडल से इंपोर्ट करते हुए सिंपली क्या करूँगा ये बताऊंगा नोट में क्या क्या है। एक तो चीज़ मेरी टाइटल है, टाइटल क्या है मेरा एस टी आर है। फिर इसके बाद मेरा एक डिस्क्रिप्शन है और वो भी एक एस टी आर है। और मैं एक काम और करता हूँ, चीज़ों में थोड़ा सा तड़का लगाने के लिए मैं क्या करूँगा, इसको एक और फ्लैग दूंगा जिसका नाम है इंपॉर्टेंट। तो ये इंपॉर्टेंट है कि नहीं, इसको मैं एक बूलियन के तौर पर लिख दूंगा कि क्या ये नोट इंपॉर्टेंट भी है कि नहीं। अगर ये इंपॉर्टेंट होगा तो इंपॉर्टेंट फील्ड जो है वो ट्रू होगी, वरना इंपॉर्टेंट फील्ड ट्रू नहीं होगी। तो ये चीज़ भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो विद that said हम क्या करेंगे, हमने यहाँ पर अपना नोट बना लिया। मैं बस ये देखना चाहता हूँ ये एरर किस चीज़ का दे रहा है मुझे, ये लाइन क्यों बन के आ रही है। कह रहा है कि expected two blank lines found one. Okay भाई दो ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। तो हमने यहाँ पर क्या किया, मॉडल्स में हमने जल्दी से एक मॉडल बना दिया, नोट बना दिया एक्चुअली। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो मैंने नोट्स डॉट पी वाई बनाया, इनफैक्ट इसको भी नोट डॉट पी वाई ही कर देता हूँ, जो मैंने नोट डॉट पी वाई बना रखा है अभी यहाँ पर। तो मेरा जो राउट्स पे नोट्स डॉट पी वाई, इसको मैं रीनेम करूँगा, refactor rename note dot P Y, refactor करूँगा और रिफैक्टर कर दिया मैंने यहाँ पर। तो मैंने क्या किया, A P I, A P I router को इंपोर्ट किया। अब मैं यहाँ पर सिंपली क्या करूँगा, मैं लिखूँगा from models dot note import note, ठीक है। नोट जो मॉडल था वो मैंने इंपोर्ट कर लिया। अब इसके बाद मैं सिंपली क्या करूँगा, एक कॉन्फिग नाम से डायरेक्टरी बनाऊंगा जिसमें मेरे सारे कॉन्फिग वेरिएबल्स रहेंगे। एक न्यू डायरेक्टरी है, इसके अंदर एक फाइल बनाऊंगा जिसके अंदर मैं लिखूंगा Let us say db dot py, ठीक है, database dot py, database की डॉट पी वाई फाइल, और इसके अंदर मैं सिंपली क्या करूँगा, db dot py के अंदर अपना यू आर आई वगैरह लिखूंगा। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा, अ, mongo underscore U R I is equal to, और यहाँ पर मैं अपना मोंगो यू आर आई लिखूंगा। नोट दैट मेन वाली जो फाइल है उसको मैं डिस्कार्ड करने वाला हूँ, उस, उससे मुझे कोई मतलब नहीं रहेगा थोड़ी देर के बाद। तो यहाँ पर मैं सिंपली इसको पेस्ट करूँगा। पेस्ट करने के बाद मैंने यहाँ पर Mongo U R I is equal to ये लिखा। मैं सिंपली क्या करूँगा, एक इंपोर्ट लगाऊंगा from py Mongo import Mongo client, and finally मैं क्या करूँगा, यहाँ पर, अ, लिख दूंगा क्लाइंट इज इक्वल टू, या फिर मैं कनेक्शन इज इक्वल टू लिख देता हूँ मोंगो क्लाइंट, मोंगो मोंगो, अरे क्लाइंट यार, मोंगो क्लाइंट, और इसके अंदर आएगा मोंगो यू आर आई, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर कनेक्शन अपना बना दिया है, ठीक है। ये करने के बाद जो मेरी मेन फाइल है वो तो इंडेक्स डॉट पी वाई ही रहने वाली है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर सिंपली क्या करूँगा, मैं कहूँगा from routes dot note import, जो मेरा राउटर मैंने यहाँ पर दिया हुआ है, तो मेरा route slash, uh, note dot P Y, route slash note dot P Y है, ठीक है। यहाँ पर मैंने अपना एक राउटर बनाना है जिसको मुझे यहाँ पर अभी इंपोर्ट करना है, ठीक है। तो अभी तक हम यहाँ पर क्या करेंगे, जितना भी लॉजिक है सारा राउटर के अंदर लाने वाले हैं, ये तो एक चीज़ होने वाली है। तो मैं जल्दी से यहाँ पर नोट लिख देता हूँ, import note from routes dot note import note, क्योंकि जो रूट्स के अंदर है वो मैंने नोट डॉट पी वाई के नाम से बनाई हुई है फाइल। ऐप जो होने वाली है मेरी वो होने वाली है FastAPI, और FastAPI की ऐप बनाने के बाद मैं सिंपली क्या करूँगा, ऐप डॉट इंक्लूड राउटर और नोट, ठीक है, नोट नाम के राउटर को इंक्लूड कर लो। यहाँ पर सिंपली मैंने ये कह दिया है। अब यहाँ पर एरर इसलिए आ रहा है क्योंकि इसको नोट नहीं मिल रहा है, यहाँ पर मिल जाएगा, अभी मिल जाएगा, मैं अभी बनाने वाला हूँ तो मिल जाएगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। अब सारा एप्लीकेशन का लॉजिक मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर लाने वाला हूँ। अब मैं एक और फोल्डर यहाँ पर बनाने वाला हूँ और वो है स्कीमास का फोल्डर। तो मैं Python पैकेज नहीं, सॉरी, मैं डायरेक्टरी बनाने वाला हूँ और मैं डायरेक्टरी का नाम रख दूंगा स्कीमास। और स्कीमास के अंदर मैं क्या करूँगा, दोबारा से नोट डॉट पी वाई बनाऊंगा एक। तो मैं राइट क्लिक करूँगा, न्यू पे जाऊँगा, Python फाइल पे जाऊँगा और नोट डॉट पी वाई बनाऊंगा। और जो स्कीमा है ना मेरा, ये एक्चुअली में डिफाइन करेगा कि मेरा नोट किस तरह से दिख रहा है। तो मैं सिंपली यहाँ पर क्या करूँगा, मैं यहाँ पर लिखूँगा डेफ नोट और इसके अंदर मान लो आइटम, और मैं कहूँगा कि यार ये रिटर्न करने वाला है एक डिक्शनरी, ठीक है। तो हम इस तरह से रिटर्न वैल्यू स्पेसिफाई कर देते हैं कि ये क्या रिटर्न करने वाला है। बेसिकली हम ये फंक्शन लिख रहे हैं MongoDB की जो हमारी ऑब्जेक्ट होती है उसको हमारी पाइथनिक डिक्शनरी में कन्वर्ट करने के लिए। तो मैं डेफिनेटली ये चाहूँगा कि यहाँ पर सब कुछ जितने भी की वैल्यू पेयर्स हैं वो कन्वर्ट हो जाएं एक्सेप्ट आईडी। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा अंडरस्कोर आईडी, जो हमारी अंडरस्कोर आईडी है वो आइटम अंडरस्कोर I D हो जाए। इनफैक्ट मैं आईडी लिखूंगा यहाँ पर, आईडी हो जाए हमारी आइटम अंडरस्कोर आईडी, और इसको मैं स्ट्रिंग में भी कन्वर्ट करूँगा क्योंकि ये स्ट्रिंग नहीं होती है, ठीक है। और इसके बाद मैं लिखूँगा यहाँ पर टाइटल। मैं देखता हूँ मैंने जो अपना मॉडल बनाया था वो क्या बनाया था, टाइटल, डिस्क्रिप्शन, इंपॉर्टेंट, तीन चीज़ें हैं। टाइटल वो होगा आइटम टाइटल, फिर इसके बाद आ जाएगा हमारे पास डिस्क्रिप्शन, ठीक है। तो मैं यहाँ पर यहीं से कॉपी करके लिखूँगा ताकि मैं कहीं गलती ना कर बैठूँ। तो मैं डी ई एस सी यहाँ पर कॉपी करूँगा, यहाँ पर पेस्ट करूँगा, फिर इम्पॉर्टेंट को कॉपी करूँगा, यहाँ पर पेस्ट करूँगा, यहाँ पर पेस्ट करूँगा, डबल कोट को फिक्स करूँगा, यहाँ से डबल कोट को हटाऊँगा and I should be good, ठीक है। इसके बाद मैंने यहाँ पर ये जो नोट है इसको यहाँ पर बनाया हुआ है, और इसके बाद मैं एक और फंक्शन बनाने वाला हूँ। मैं इनफैक्ट इसको नोट कन्वर्टर बना लेता हूँ या नोट एंटाइटी बना लेता हूँ, ठीक है। और इसके बाद मैं एक और फंक्शन बनाऊंगा नोट्स एंटाइटी के नाम से, और मैं इसका नाम यहाँ पर ये क्या करेगा, ये एक लिस्ट लेगा डेफिनेटली, ठीक है। या फिर मैं कह सकता हूँ कि ये आइटम्स लिस्ट लेगा और रिटर्न भी करेगा लिस्ट, ठीक है। तो मैं सिंपली क्या करूँगा, रिटर्न करूँगा नोट एंटाइटी आइटम, मैं कहूँगा नोट एंटाइटी आइटम और एक लिस्ट रिटर्न करेगा। तो मैं इसको कुछ इस तरह से लिख दूंगा और मैं लिखूंगा for item in items, for item in items. तो बेसिकली क्या करेगा, ये करके सबको कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। किस चीज़ में कन्वर्ट कर देगा, ये सबको कन्वर्ट कर देगा नोट एंटाइटी में इस फॉर्मेट में, और उसकी जो लिस्ट है उसको रिटर्न कर देगा, ठीक है। तो कुछ इस तरह से आप लोग जो है कर सकते हो। अब इस चीज़ पे आप फॉर लूप भी चला सकते थे कि यार अगर बहुत सारे आपके पास एंट्रीज होती तो आप कैसे करते, बट मैंने अभी वो सब नहीं किया, ठीक है। तो हमारा जो स्कीमाज है वो रेडी हो चुका है। इंडेक्स डॉट पी वाई जो है वो हमारी मुख्य फाइल है, यहाँ से सब कुछ हो रहा है। और जो हमारे राउट्स डॉट पी वाई है, note dot P Y routes के अंदर नोट डॉट पी वाई, उसके अंदर हमारे सारे राउट्स लिखे जाएंगे, ठीक है। तो मैं जल्दी से क्या करूँगा यहाँ पर from, from config dot D B import connection, यहाँ से हमने कनेक्शन को इंपोर्ट किया। फिर इसके बाद हम क्या करेंगे, स्कीमास को इंपोर्ट करेंगे। फिर लिखेंगे from schemas dot note import note entity notes entity, दोनों को हमने यहाँ पर क्या किया, इंपोर्ट कर लिया, ठीक है। अब अगर आपको याद हो तो हमने नोट को इंपोर्ट किया यहाँ से और ये एरर भी दे रहा था, तो हम यहाँ पर सिंपली लिखेंगे note is equal to A P I router and we should be good to go, ठीक है। और ये करने के बाद हम अब जैसे कि यहाँ पर हम कर रहे थे ऐप डॉट गेट, अब हम करेंगे नोट डॉट गेट जो कि हमारा ए पी आई राउटर है, और बाकी लॉजिक हमारा एग्जैक्टली सेम रहेगा। तो मैं इसको कॉपी करके ज़रा यहाँ पर पेस्ट करता हूँ। इनफैक्ट मैं कट करूँगा। कट क्यों करूँगा, क्योंकि मैं इस बात का ट्रैक रखना चाहता हूँ कि क्या चीज़ मैंने कट कर दी, क्या चीज़ नहीं करी। जिस तरह से हम यहाँ पर एट द रेट ऐप लिख रहे थे, अब हम यहाँ पर एट द रेट नोट लिखेंगे। तो मैंने लिखा note dot get and obviously हमको ये H T M L response request ये सब चीज़ें जो है इंपोर्ट करनी पड़ेंगी FastAPI से। तो मैं कुछ इस तरह से, उप्स not here, हाँ ठीक है, तो ये हमने इंपोर्ट किया, ठीक है। ये इंपोर्ट करने के बाद हमें ये भी करना पड़ेगा ऐप डॉट माउंट स्टैटिक और टेम्पलेट्स, ये दोनों चीज़ें भी करनी होगी। कौन वाली चीज़ हमने कर ली है तो इसको भी मैं यहाँ पर करता हूँ। इनफैक्ट जो ऐप है हमारी वो यहाँ पर है, तो हमें क्या करना होगा, कुछ इस तरह से करना होगा इस चीज़ को। एंड स्टैटिक फाइल्स और जिंजा, ये दोनों चीज़ें भी हमें यहाँ पर लानी होंगी। तो मैं अभी क्या कर रहा हूँ, अपनी जो एप्लीकेशन है मेन डॉट पी वाई से हटा के यहाँ पर लेकर आ रहा हूँ, ठीक है। तो मैं अभी मेन डॉट पी वाई को पूरा कट कर दे रहा हूँ, मेन डॉट पी वाई में कुछ भी नहीं रहने वाला है फाइनली हमारा। और आप यहाँ पर देखो जिस तरह से मैंने यहाँ पर ऐप डॉट गेट लिखा हुआ है, उसी तरह से यहाँ पर अब नोट डॉट गेट लिखेंगे और ये ये जो आइटम वाला है ये भी हमारा काम करने लग जाएगा। क्या हमने टेम्पलेट को इंपोर्ट नहीं किया है यहाँ पर? Let me see what's wrong. ये टेम्पलेट्स डॉट टेम्पलेट रिस्पॉन्स क्यों एरर थ्रो कर रहा है? तो टेम्पलेट डॉट टेम्पलेट रिस्पॉन्स क्यों एरर थ्रो कर रहा है, we'll have to see that. तो मैंने लिखा response class is equal to H T M L response, FastAPI dot response import. Okay, तो यहाँ पर टेम्पलेट्स इज इक्वल टू ये लिखा हुआ है, तो मैं एक काम करता हूँ, ये टेम्पलेट्स वाली चीज़ यहाँ ले जाता हूँ एंड ये इंपोर्ट भी यहाँ ले जाता हूँ। स्टैटिक वाली जो इंपोर्ट है उसको मैंने वहीं रहने दिया और अभी हमारा सब कुछ रिजॉल्व हो चुका है। By the way let's see कि टर्मिनल के क्या हाल है। टर्मिनल डेफिनेटली क्रैश कर गई होगी ऐप हमारी, लेकिन अब जो कमांड है ना उसको मैं चेंज करने वाला हूँ, आपको दिखाता हूँ मैं क्या करने वाला हूँ। और मैं इस टर्मिनल को बंद ही कर देता हूँ और मैं यहाँ पर सिंपली क्या लिखूँगा, पिप इंस्टॉल नहीं, जहाँ मैं मेन लिख रहा था वहाँ मैं इंडेक्स लिखूँगा। एंड आई होप कि आप समझ रहे होंगे क्यों ऐसा किया मैंने। और ये करने के बाद मैं सिंपली क्या करूँगा, इसको रीलोड करूँगा, ठीक है। रीलोड किया मैंने, चल रही है, बहुत बढ़िया, अच्छी बात है, चल रही है। हेलो फ्रॉम नोट्स भी आ रहा है, I am a node भी आ रहा है। बट इस बार क्योंकि स्कीमा वगैरह चेंज हुआ है तो मैं इसके अंदर जो डेटाबेस के अंदर नोट्स डालने के तरीकों को भी चेंज करने वाला हूँ। तो आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से वो चीज़ होगी। तो डेटाबेस के अंदर नोट्स डालने का इस बार जो तरीका है वो होगा मॉडल के थ्रू, और वो भी सिंपल एंड स्ट्रेट फॉरवर्ड है जो कि मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। तो इसको ज़रा मैं ये जो छोटे मोटे एरर्स आ रहे हैं ना इनको मैं ठीक कर लूँ और इसको मैं ऐसे ही रहने देता हूँ फिलहाल के लिए। अब यहाँ पर जिस तरह से मैंने नोट में गेट रिक्वेस्ट मारी है उसी तरह से मैं नोट में पोस्ट रिक्वेस्ट मारने वाला हूँ। मैं कहूँगा मैं नोट डॉट पोस्ट करूँगा और मैं कहूँगा इसी एंड पॉइंट पर मैं पोस्ट रिक्वेस्ट मारना चाहता हूँ, और पोस्ट रिक्वेस्ट का मतलब होगा कि एक नया नोट इंसर्ट किया जाएगा। अब एक नए नोट को इंसर्ट करने का क्या तरीका है? इंसर्ट करने का तरीका एकदम आसान है। जिस तरह से मैं यहाँ पर लिख रहा था con dot notes dot notes dot find, उसी तरह से अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर डॉट इंसर्ट वन कर दूंगा, ठीक है। लेकिन उससे भी पहले मैं यहाँ पर क्या करना चाहता हूँ कि मैं यहाँ पर इंसर्ट अंडरस्कोर वन लिखकर जो भी हमारा इनकमिंग नोट आने वाला है उसको मैं यहाँ पर लाने वाला हूँ, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, ये जो फंक्शन है इसका नाम चेंज करूँगा और मैं यहाँ पर इसका नाम ऐड नोट कर दूंगा और इसका नाम ऐड नोट करने के बाद इसको मैं दूंगा नोट और उसका टाइप होगा नोट, ठीक है। तो मैंने नोट दिया इसको और नोट का टाइप क्या होगा, नोट। और नोट क्या है, नोट हमारा मॉडल्स में से आ रहा है और वो नोट हमारा कुछ इस तरह से दिखेगा। तो टाइटल, डिस्क्रिप्शन इंपॉर्टेंट, ये तीन चीज़ें हैं जो कि हमारे नोट में होने वाली हैं। तो मैं सिंपली यहाँ पर क्या करूँगा, मैं कहूँगा कि con dot notes dot notes dot insert one और मैं क्या करूँगा, डिक्शनरी में कन्वर्ट कर दूंगा नोट को और वो इंसर्ट हो जाएगा, ठीक है। और इंसर्ट करने के बाद मैं सिंपली क्या करूँगा, रिटर्न कर दूंगा इसको। तो मैं यहाँ पर इंसर्टेड अंडरस्कोर नोट के नाम से एक वेरिएबल बनाता हूँ और मैं रिटर्न कर दूंगा क्या, मैं रिटर्न कर दूंगा इंसर्टेड नोट नहीं, मैं नोट एंटाइटी से इसको कुछ इस तरह से इंसर्टेड नोट्स, इंसर्टेड नोट, ये मैं रिटर्न कर दूंगा, ठीक है। तो अब मैं आप लोग को दिखाता हूँ कि किस तरह से ये एपीआई काम करने वाली है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि जैसे ही किसी ने पोस्ट रिक्वेस्ट मारी, लेट से मैंने यहाँ पर लिखा ट्वेल्व, मैंने यहाँ पर लिखा ट्वेल्व और इसके बाद मैंने सबमिट किया, तो यहाँ पर ये कह रहा है कि body message field required value missing. तो देखते हैं यहाँ पर क्या प्रॉब्लम है, ये कौन सी फील्ड की मिसिंग होने की बात कर रहा है। मान लो मैंने यहाँ कुछ लिखा, यहाँ कुछ लिखा, इसको चेक किया, सबमिट किया, ये कह रहा है M S G field required type value error dot missing. Let's see M S G क्या है। अ, ये एक मैसेज था जो कि फॉल FastAPI ने हमको दिया, बट ये कह रहा है फील्ड रिक्वायर्ड और ये कह रहा है वैल्यू मिसिंग। आई थिंक ये बूल की बात कर रहा है। मैं एक काम करता हूँ कि बूल को एक डिफ़ॉल्ट वैल्यू दे देता हूँ। अब अगर आप लोग चाहते हो कि पाइडेंटिक के बेस मॉडल को आप एक डिफ़ॉल्ट वैल्यू दे दो तो आप कुछ इस तरह से दे सकते हो। मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ इक्वल्स टू नन और इसकी डिफ़ॉल्ट वैल्यू नन हो चुकी है अभी। और अब मैं आप लोग को यहाँ पर दिखाता हूँ कि अगर मैं इसको रीलोड करूँ और सबमिट करूँ दोबारा से, इनफैक्ट मैं इसको रीलोड करता हूँ और दोबारा से कुछ इसमें सबमिट करता हूँ, तो ये अभी भी मुझसे कह रहा है कि field required value error dot missing. So let's see what's wrong here. तो मैं सिंपली क्या करूँगा, यहाँ पर आकर इसको आईडी को नेम करूँगा, नेम, और अब मैं देखता हूँ यहाँ पर कि क्या सीन बन रहा है। तो अभी भी मुझे एरर मिल रहा है, तो मैंने आईडी को नेम कर दिया यहाँ पर, उसके बाद भी कुछ नहीं हुआ। Value is not a valid dictionary यहाँ पर लिख कर आ रहा है। लेट्स सी कि ऐसा क्यों लिख कर आ रहा है। तो मैंने यहाँ पर नोट लिया है और नोट एक वैलिड डिक्शनरी नहीं है, ऐसा ये बोल रहा है। तो अगर मैं प्रिंट करूँ नोट को और जो मेरा टर्मिनल है उसमें देखूँ, रीस्टार्ट हो रही है एप्लीकेशन हमारी, रीलोड करके कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं और देखते हैं कि जब हम प्रिंट कर रहे हैं, जब हम प्रिंट कर रहे हैं नोट को तो क्या आ रहा है। तो मैंने यहाँ पर दोबारा से सर्वर चलाया है और दोबारा से ही पोस्ट रिक्वेस्ट में मार रहा हूँ और मैं देख रहा हूँ कि यहाँ पर प्रॉब्लम क्या आ रही है। तो कुछ भी प्रिंट नहीं हुआ एक्चुअली और not sure what's wrong here. तो जो फॉर्म है, ओके, तो मैंने फॉर्म को एक्शन ही नहीं दिया है, मुझे action is equal to slash देना होगा फॉर्म को। और एक बार मैं इंस्पेक्ट करके भी देखता हूँ कि जो मेरी नेटवर्क रिक्वेस्ट है वो किस तरह से जा रही है। तो मैं रीलोड करूँ अगर, तो यहाँ पर देख, देखो जो हमारी पोस्ट रिक्वेस्ट है वो कुछ इस तरह से जा रही है। पेलोड ये है, टाइटल दिया है, डिस्क्रिप्शन दिया है और four two two unprocessable entity error आ रहा है। अब मैं आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरह से आप लोग पोस्ट रिक्वेस्ट की सहायता से इंसर्ट कर सकते हैं डेटाबेस में। लेकिन उससे भी पहले आप लोगों को मैं एक पैकेज इंस्टॉल करवाना चाहता हूं और उस पैकेज का नाम है Python मल्टी पार्ट, जो कि मल्टी पार्ट फॉर्म को, अ, सबमिट करने में हेल्प करता है हमको। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा pip install Python multi part. तो pip install Python multi part करते ही आप देख सकते हो ये पैकेज इंस्टॉल हो गया है। और अब मैं यहाँ पर सिंपली क्या करूँगा, अपनी जो यूविकॉन ऐप है उसको चलाऊंगा और यहाँ पर जिस तरह से हमने गेट रिक्वेस्ट बनाई थी ना, उसी तरह से हम लोग पोस्ट रिक्वेस्ट भी बनाएंगे। तो इनफैक्ट मैं क्या करूँगा, इसको कॉपी करके यहाँ पर जिस तरह से मैंने यहाँ पर गेट लिखा था उसी तरह से मैं यहाँ पर पोस्ट लिखूंगा। फिर मैं लिखूंगा, अ, क्रिएट आइटम, तो इस फंक्शन का नाम मैं रखता हूँ क्रिएट आइटम, और इसको भी मैं यहाँ पर रिक्वेस्ट रिक्वेस्ट दूंगा। और इसके बाद कोई भी इंसान अगर, मैं अपनी ऐप को रीलोड कर लेता हूँ दोबारा से, कोई भी इंसान अगर मेरी वेबसाइट पर आएगा और वेबसाइट पर आने के बाद वो फॉर्म को सबमिट करेगा, और ये इंटरनल सर्वर एरर आ रहा है, देखता हूँ मैं क्या दिक्कत आ रही है। एक्चुअली मुझे यहाँ पर पास लिखना पड़ेगा क्योंकि ये फंक्शन कंप्लीट नहीं है, इसलिए हमारा सर्वर शायद क्रैश हो गया था। और अभी सब कुछ ठीक होना चाहिए, और अगर नहीं है तो हम देखेंगे क्या दिक्कत है। ये कह रहा है की एरर नोट, मैं देखता हूँ यहाँ पर क्या दिक्कत आ रही है। Doc note, key error note, okay let me see what's wrong. Okay, तो दिक्कत यहाँ पर शायद ये आ रही है कि जो हमारा कॉम्पस है उसके अंदर कुछ नोट्स ऐसे पड़े हुए हैं जिसमें नोट नहीं है। तो मैंने जैसे कि आप लोगों को बताया था कि मैं टाइटल और डी ई एस सी कर दूंगा इसको, तो मैं जल्दी से सबसे पहले इसको ठीक करता हूँ। क्योंकि मैंने यहाँ पर टाइटल और डी ई एस सी फेच करने के लिए बोला है, तो मैं टाइटल और डी ई एस सी ही फेच करूँगा। यहाँ पर ये जो मैंने नोट लिखा हुआ है ये यहाँ पर गलत है, और ये चीज़ मुझे और जगह भी ठीक करनी पड़ेगी, और मैं आप लोगों को बताऊंगा कहाँ कहाँ ठीक करनी है। तो कंट्रोल डी करूँगा और यहाँ पर मैं डी ई एस सी लिख दूंगा, यहाँ पर भी मैं डी ई एस सी लिख दूंगा, और टाइटल और डी ई एस सी लिखने के बाद मैं यहाँ पर और देखूंगा और कहाँ कहाँ मुझे टाइटल और डी ई एस सी करना है। बाय the way यहाँ पर मैंने कर दिया है, और इसके बाद ये इंपॉर्टेंट है कि नहीं, ये फ्लैग भी मैं यहाँ पर डालने वाला हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पर कुछ इस तरह से आइटम नहीं, मैं यहाँ पर डॉक लिखूंगा, डॉक इंपॉर्टेंट। और मैं देखता हूँ कि कहीं मेरा स्कीमा गड़बड़ तो नहीं है कहीं और। हाँ, बाकी सब जगह मेरा स्कीमा ठीक है, मैंने ठीक कर लिया था, and this should work now. Let's see what's wrong. Application startup complete, अभी भी इंटरनल सर्वर एरर दे रहा है and we'll have to see what's wrong. तो अभी ये पता है मुझसे क्या कह रहा है, ये मुझसे कह रहा है कि यार आपने जो मोंगो यूट्यूब नाम का अपना इंस्टेंस बनाया है, इसके अंदर आपने जो भी, अ, कलेक्शन बनाई है, मैं कनेक्ट करता हूँ सबसे पहले डेटाबेस से, आपको दिखाऊंगा मैं। और कलेक्शन जो आपने बनाई है उसमें अब ये कह रहा है bad authentication. Let me see यार क्या दिक्कत आ रही है। अ, लगता है यहाँ पर जो मेरा पासवर्ड डाला हुआ है वो मैंने गलत डाला है। एक्चुअली मैं ना पासवर्ड अपना बदल-, बदलता रहता हूँ। उसका रीज़न पता है क्या है? उसका रीज़न ये है कि लोग मेरे MongoDB इंस्टेंस में घुस जाते हैं और मैं अपने MongoDB इंस्टेंस को सिक्योर रखना चाहता हूँ। इनफैक्ट इस वीडियो के बाद भी मैं पासवर्ड बदल दूंगा, तो, um, expect this password not to work. Okay, तो यहाँ पर आप देखिए कनेक्टिंग टू मोंगो यूट्यूब लिख कर आ रहा है। ये अब कनेक्ट हो जाएगा इस बार होपफुली, और इसको कनेक्ट हो जाना चाहिए यार। काफ़ी टाइम ले रहा है कनेक्ट होने में। एक्चुअली यू नो what, मैंने एक नया पासवर्ड बनाया, मैंने पासवर्ड को चेंज करके भूल गया मैं, तो मैंने दोबारा नया पासवर्ड बना लिया, कोई बात नहीं यार। अब आप यहाँ पर देख सकते हो कि मैंने यहाँ पर नोट्स नाम की एक, अ, डेटाबेस बनाया और इसके अंदर मैंने नोट्स नाम की एक कलेक्शन बनाई हुई है और इसमें आप देख सकते हैं हेलो फ्रॉम नोट्स और ये सब चीज़ें लिखी हुई हैं। ये सब मैं डिलीट करने वाला हूँ, पूरी कलेक्शन मैं खाली करने वाला हूँ। एंड ऑब्वियसली आप इसको इस तरह से मैनुअली ना ही करना, क्योंकि आप इसको या तो मोंगो एस एच से कर सकते हो या फिर आप डायरेक्टली कलेक्शन को डिलीट कर सकते हो, नई कलेक्शन बन जाएगी। अब आप यहाँ पर देखो, जैसे ही मैं इसको रीलोड करूँगा it should work. Your notes में मैं चाहता हूँ कि अगर एम्प्टी है तो नो नोट्स टू डिस्प्ले ऐसे कुछ लिख कर आए। तो जो हम फॉर लूप लगा रहे हैं, जो हम जिंजा का फॉर लूप लगा रहे हैं, कहाँ गया फॉर लूप, ये रहा फॉर लूप। हम यहाँ पर एक चीज़ कर सकते हैं, हम यहाँ पर जिंजा का इफ़ लगा सकते हैं। हम कह सकते हैं, मैं इनफैक्ट गूगल सर्च करूँगा Jinja if, Jinja to if, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर जिंजा टू का इफ़ सर्च किया है और यहाँ पर आप देख सकते हो कि इफ़ आप कुछ इस तरह से लिख सकते हो। और अगर मैं यहाँ पर इफ़ को कॉपी पेस्ट करूँ और मैं यहाँ पर कहूँ इफ़ और मैं यहाँ पर लिखूँ न्यू डॉक्स, तो क्या करना चाहिए मुझे यहाँ पर शो करना चाहिए कि, आ, या फिर मैं अगर कहता हूँ if not of new docs, not of new docs, तो मैं कहूँगा नो, नोट्स टू डिस्प्ले, ठीक है। कुछ इस तरह से मैं शो करना चाहूँगा। एंड लेट्स सी कि ये होता है कि नहीं होता है। और इंटरनल सर्वर एरर आ गया है यार, ये कह रहा है कि भाई ये नॉट कैरेक्टर कुछ नहीं होता है, क्या कर रहे हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि not in Jinja. And yes guys, आपको, अ, सिंटेक्स याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है, इवन मैं भूल जाता हूँ, दैट्स टोटली फाइन, ठीक है। तो यहाँ पर नॉट कुछ इस तरह से होता है शायद, अ, if variable is defined, okay, तो आप कुछ ऐसे कर सकते हो, is defined, if new docs is defined, let's see कि ये अब काम करता है कि नहीं। Yes, no notes to display. मान लो मैं यहाँ पर नोट और डी ई एस सी लिखता हूँ और सबमिट करता हूँ और इसके बाद मैं बैक आऊँ और रीलोड करूँ, मैं यहाँ पर अगर कुछ लिख रहा हूँ तो एक्चुअली ये सबमिट शायद नहीं हो रहा है। Let me see what's wrong. तो मैंने यहाँ पर पोस्ट रिक्वेस्ट मारी तो ये सबमिट नहीं हो रहा है क्योंकि मैंने पोस्ट रिक्वेस्ट का लॉजिक अभी लिखा ही नहीं है। तो जब मैं पोस्ट रिक्वेस्ट का लॉजिक लिखूंगा तब जाके कुछ यहाँ पर मुझे, अ, होता हुआ दिखेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर पोस्ट रिक्वेस्ट का जो मेरा लॉजिक है, उम, वो लिखने वाला हूँ अब। और वो पोस्ट रिक्वेस्ट का लॉजिक में मैं क्या लिखूंगा, सबसे पहले तो मैं पाई मोंगो से, अ, जो फॉर्म है हमारा उसको ऐड करूँगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो फॉर्म को लेकर आते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा form is equal to await request dot form. तो आप इस तरह से जो फॉर्म है आपका उसको प्राप्त कर सकते हो। इसके बाद आप क्या कर सकते हो, आप यहाँ पर नोट इज इक्वल टू लिख सकते हो, अ, जो आपके MongoDB का फंक्शन होता है con dot notes dot notes dot, और इसके बाद हम क्या करेंगे, इंसर्ट वन करेंगे। तो इंसर्ट अंडरस्कोर वन, और इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम फॉर्म को सबमिट कर देंगे, ठीक है। और इसके बाद हम रिटर्न क्या करने वाले हैं, हम रिटर्न करने वाले हैं सक्सेस और इसके बाद ट्रू, ठीक है। कुछ इस तरह से हम इसको रिटर्न करेंगे और हमारा नोट इंसर्ट हो जाएगा, ठीक है। अब ये एक इंसर्ट ऑब्जेक्ट रिटर्न करता है पाईमोंगो का, जिसको आप देखकर, अ, इसका जो आउटपुट है उसके हिसाब से चीज़ें कर सकते हैं। जैसे कि अगर इंसर्ट हो गया तो आप कुछ करना चाहेंगे और इंसर्ट नहीं हुआ तो शायद आप कुछ करना चाहेंगे। तो अभी मैं आपको बस ये दिखाना चाहता हूँ कि एक अच्छा सा नोट यहाँ पर डालता हूँ, अम, please remember the meeting, meeting is at eight P M और nine P M. Check me out का मतलब है कि दिस नोट इज़ इंपॉर्टेंट कर दूंगा चेक मी आउट, आउट को मैं। अब यहाँ पर आ गया इंटरनल सर्वर एरर, ये कह रहा है dict object has no attribute in code. Okay so this is a problem. मैं देखता हूँ यहाँ पर ये क्या दिक्कत है। Hmm, dict object has no attribute in code. Okay, तो रिक्वेस्ट डॉट फॉर्म करके एक्चुअली हमें फॉर्म डेटा मिलता है और फॉर्म डेटा को मैं डिक्शनरी में कन्वर्ट करके जस्ट इसको देना चाह रहा था, but let me see what's wrong here. तो content dot encode dict object has no attribute in code. तो मैं देखता हूँ यार यहाँ पर क्या दिक्कत आ रही है। तो हमने यहाँ पर डिक्शनरी में कन्वर्ट करके इसको, अ, इनकोड किया, मैंने इसको अवेट भी किया रिक्वेस्ट डॉट फॉर्म करके, बट उसके बाद भी जो है काम नहीं हुआ। तो देखता हूँ अभी यहाँ पर क्या मैं कर सकता हूँ। और तो अगर मैं इसको रीलोड करूँ दोबारा से और कुछ, ओके, तो ये इस बार मुझे शो ही नहीं कर रहा है कुछ। मैं देखता हूँ यहाँ पर क्या प्रॉब्लम आ रही है। Important doc important, let's see. Okay, तो यहाँ पर पता है क्या दिक्कत आ रही है, जो इम्पोर्टेंट है ना वो या तो पास नहीं हो रहा है। मैं ज़रा फॉर्म देखता हूँ, कंसोल डॉट लॉग नहीं, सॉरी, प्रिंट फॉर्म करके देखता हूँ और मैं देखता हूँ यार कि सीन क्या बन रहा है। तो मैंने इसको रीलोड किया जब, तो जो मेरा फॉर्म है वो क्या है, क्या वो प्रिंट होकर आ रहा है, क्योंकि मुझे वो प्रिंट होकर चाहिए। मैं जल्दी से इसको सर्वर को दोबारा से रीस्टार्ट करूँगा and I want to see कि सीन क्या बन रहा है। इनफैक्ट मैं वन टू ओके, तो ये इंटरनल सर्वर एरर दे रहा है क्योंकि ये कह रहा है कि ये जो इंपॉर्टेंट वाली फील्ड है वो पार्स नहीं हो पा रही है, which is a problem. Let's see कि हम इसको कैसे फिक्स कर सकते हैं। तो अभी जो हमारा नोड बन रहा है ना गाइस, उसमें क्या प्रॉब्लम है कि इंपॉर्टेंट वाली फील्ड नहीं है, तो हमें उसमें इंपॉर्टेंट वाली फील्ड डालना है। तो मैं सबसे पहले तो जो नोड बन गया उसको डिलीट करूँगा और इसके बाद क्या करूँगा, आऊँगा अपने पाईचार्म में और कोशिश ये करूँगा कि मेरा इंपॉर्टेंट भी आए। कैसे आएगा इंपॉर्टेंट? तो यहाँ पर ये इनपुट चेकबॉक्स है, इसकी ID is equal to something है, नेम इज इक्वल टू मैं इसको इम्पॉर्टेंट दूंगा, important. And now let's see कि हमारा ये की क्या होने वाली है। तो मैं ज़रा इसको रीलोड करता हूँ, कुछ यहाँ पर डाल के देखता हूँ और इंटरनल सर्वर एरर आ गया। लेट्स सी कि यहाँ पर क्या हुआ, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारा फॉर्म डेटा है वो कुछ इस तरह से आ रहा है, इंपॉर्टेंट ऑन आ रहा है, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्या आ रहा है, ऑन आ रहा है। तो हमें यहाँ पर थोड़ा सा अपने फॉर्म डाटा के साथ चेंजेस करने पड़ेंगे। हमें क्या करना होगा, हमें कहना होगा कि अगर इम्पॉर्टेंट ऑन है तो इंसर्ट क्या करना है हमें, हमें यहाँ पर एक चीज़ करनी होगी, फॉर्म डिक्ट बनानी होगी और मैं कहूँगा form dict is equal to dict form, और फॉर्म डिक्ट में एक चेंज करो, जो इम्पोर्टेंट है उसको कर दो, क्या करो, false if form dict important equals to equals to equals to on, ये स्मॉल में ऑन होता है, एल्स एल्स फॉल्स, ठीक है। तो ये हम करेंगे। लेट्स सी कि ये स्ट्रैटेजी हमारी काम करती है कि नहीं करती है। कंटिन्यू, इनफैक्ट देखता हूँ यहाँ पर कि इंपॉर्टेंट आया कि नहीं। इंपॉर्टेंट में ऑन आ गया, which is a problem. Let's delete this and let's try again. और इस बार भी एरर क्या देखने को मिलेगा हमको, देखते हैं, देखते हैं कि क्या इस बार हमें हमारे डेटाबेस में ट्रू फॉल्स ठीक से इंसर्ट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। इनफैक्ट यहाँ पर आ गया एक एरर, देखते हैं एरर क्या है। तो यहाँ पर मैंने फॉर्म डिक्ट का जो इंपॉर्टेंट था वो चेंज करने की कोशिश की है। ओके, तो मैंने इंसर्ट वन में फॉर्म डिक्ट नहीं डाला, विच वॉज द प्रॉब्लम. अब यहाँ पर रीलोड करेंगे, कंटिन्यू करेंगे, बैक करेंगे, रीलोड करेंगे, ये काम कर रहा है। कुछ मैं यहाँ पर डालकर देखता हूँ, सबमिट करूँगा, इंटरनल सर्वर आ गया। दोबारा से देखता हूँ क्या प्रॉब्लम आ रही है यहाँ पर। तो दोबारा से कह रहा है dict object has no attribute encode. तो ये यहाँ पर डिक्ट ऑब्जेक्ट में इनकोड नहीं है बोल रहा है। इनफैक्ट मैंने MongoDB जब रिफ्रेश किया तो इसके अंदर यहाँ पर इम्पोर्टेंट में ट्रू आ गया है। और बस मैं ये देखना चाहता हूँ कि जो हमारा इम्पोर्टेंट है वो मैंने किस तरह की फील्ड रखी हुई है। मैंने बूलियन रखी है क्या? हाँ, मैंने बूलियन रखी हुई है और उसको मैंने बाय डिफ़ॉल्ट नन भी किया हुआ है। तो लेट्स सी कि यहाँ पर क्या दिक्कत आ रही है। तो मैं अगर अभी इस पेज को रीलोड करूँ और कंटिन्यू पर क्लिक करूँ तो यहाँ पर नोट हमारा इंसर्ट नहीं हो रहा है, विच इज़ अ प्रॉब्लम। और एरर ये आ रहा है कि dict object has no attribute in code. So actual में इशू मालूम है क्या था? एक्चुअल में इशू ये था कि मैंने यहाँ पर response class is equal to H T M L response लगा रखा था, जो कि मुझे नहीं लगाना चाहिए था। तो अब मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, अवेट रिक्वेस्ट डॉट फॉर्म कर सकता हूँ। मुझे फॉर्म को प्रिंट करने की ज़रूरत नहीं है, मुझे कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। मैं सिंपली यहाँ पर फॉर्म दे दूँगा अपने con dot notes dot insert one को, और इसके बाद सक्सेस ट्रू कर दूंगा। और मैं ये भी करूँगा क्योंकि मैं क्या चाहता हूँ कि आ, एक फॉर्म डिक्ट बनाना चाहता हूँ, तो मैं एक फॉर्म डिक्ट बना ही लेता हूँ और मैं डिक्ट फॉर्म कर दूंगा इसको। और ये करने के बाद मैं बस सिंपली यहाँ पर अपनी ऐप में आऊँगा और मैं यहाँ पर बाकी के टैब्स बंद कर देता हूँ। मैंने बहुत ज़्यादा डीबगिंग करी एंड फाइनली इस कंक्लूजन में पहुँचा कि मेरी गलती बड़ी बेसिक थी। टाइटल और इसके बाद D E S C check me out को चेक करके यहाँ पर सबमिट करा और इंटरनल सर्वर एरर, ये क्या हो रहा है, दोबारा से एरर क्यों आ गया? देखते हैं। Document must be an instance of dict that inherits from collections. Okay, तो यहाँ पर दिक्कत पता है क्या आ रही है? दिक्कत ये आ रही है कि uh, हम जो पास कर रहे हैं वो डिक्शनरी पास नहीं कर रहे हैं। तो मैं फॉर्म डिक्ट पास करूँगा and we should be good to go, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो सक्सेस ट्रू हो गया और डेटाबेस में भी मेरा डेटा चला गया होगा। तो मैं रीलोड करूँगा अगर, तो आप देखो डेटाबेस में भी मेरा डेटा चला गया है। तो मैं एक काम करता हूँ, सारा डेटा डिलीट करता हूँ यहाँ पर और दोबारा से अपनी ऐप में मैं प्रवेश करूँगा और कुछ और डेटा डालकर देखूँगा। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ this is my lucky title और इसके बाद मैं लिखूँगा this is my lucky D E S C और मैं इसको चेक मी आउट को चेक करूँगा, सबमिट करूँगा एंड लेट्स सी कि डेटा आता है कि नहीं आता। इंपॉर्टेंट ट्रू आ गया है। अब सेम फॉर्म में इंपॉर्टेंट फॉल्स करके सबमिट करता हूँ एंड लेट्स सी कि इंपॉर्टेंट फॉल्स आता है कि नहीं आता है। येस, इंपॉर्टेंट फॉल्स आ रहा है। So this is the code. I hope कि ये ऐप आप लोगों को FastAPI के बारे में काफ़ी कुछ सिखा गई होगी और उसी के साथ साथ आप लोग अब पुट रिक्वेस्ट, डिलीट रिक्वेस्ट और भी बहुत तरह की रिक्वेस्ट है उनको FastAPI में इंप्लीमेंट कर सकते हो, note dot delete, note dot put ये करके। ये मैं आप लोगों को एज एन एक्सरसाइज देना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ आप इसको एज अ चैलेंज एक्सेप्ट करें और इसको कंप्लीट करें। आई होप कि आप लोगों को ये FastAPI का ट्यूटोरियल अच्छा लगा। ये जो सोर्स कोड है ये मैं आप लोगों को दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में और आप इसको समझना, एक बेसिक ऐप बनाना। अब बहुत सारे लोग कहेंगे कि ये जो एप्लीकेशन है इसमें पेज रीलोड होता है और एक जेसन दिखती है, जबकि यहाँ पर कुछ फ्रंट एंड पे आना चाहिए, which is a good argument, लेकिन वो चीज़ फ्रंट एंड की है। मैं यहाँ पर आप लोगों को FastAPI को MongoDB से कनेक्ट करना सिखाना चाहता था एंड I hope कि मैंने आप लोगों को अच्छी तरह से सिखा दिया। आप मल्टीपल APIs बनाइए, चीज़ों को और आगे लेकर जाइए और मुझे बताना कमेंट सेक्शन में आपने क्या इस ऐप में ऐड किया। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.